हेलो वेलकम बैक बच्चों, स्वागत है एक बार फिर से आपका अमेजिंग इस सीरीज में जहां हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं बच्चे for your entrance examination NEET and JEE main, right. आज सो आज एक ऑसम 11th क्लास का टॉपिक हम यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is work power and energy, right. तो उसके बेहतरीन से क्वेश्चन देखेंगे, किस टाइप के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आते हैं, आ, आ, किस तरीके से आप उनको हैंडल कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, और पूरे कंसेप्ट आपके रिवाइव हो जाएंगे, पूरे कंसेप्ट के साथ साथ फॉर्मूला आपके रिवाइज होने, होने वाले, राइट। उनको अप्लाई करना आपने सीखना है कि किस तरीके से फास्टेस्ट वे में और ईजी वे में और क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करते हुए कंसेप्ट को कैसे अप्लाई करके क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। डन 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 बच्चों, चलो। और देखो यार, हम धीरे धीरे एकदम पास आ रहे हैं एग्जाम के भी, और धीरे धीरे हमारा सिलेबस भी कंप्लीट होगा, क्योंकि हम यहाँ पे अल्टरनेट पे 11th क्लास 12th क्लास को अल्टरनेट पे लेके चल रहे हैं। एक चैप्टर 11th क्लास, एक चैप्टर आपका 12th क्लास, राइट। तो ये बुक है जिससे हम इसकी बात कर रहे हैं, U Can Physics की अमेजिंग Physics की बुक है, शॉर्ट ट्रिक बुक है, राइट, जिसमें शॉर्ट ट्रिक बेस्ड क्वेश्चंस के साथ साथ एनसीईआरटी के क्वेश्चंस बच्चों, and most important most expected actually repeated formula based question जिनकी डिस्कशन हम कर रहे हैं, क्योंकि इस बुक के अंदर वो अनसॉल्व है, बाकी सारे क्वेश्चन सॉल्व है, ग्राफिकल क्वेश्चन सॉल्व है, राइट। और लास्ट में कैटेगरी बचेगी आपकी, that is experimental based question, जो इस बार एड ऑन हुए हैं NEET के एग्जाम में, राइट। तो उनको भी हम बाद में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। सो, uh, बने रहना मेरे साथ इस पूरे लेक्चर में, आपको अमेजिंगली सारे कंसेप्ट भी रिवाइज कराऊंगा, उसके साथ साथ उन कंसेप्ट पे डिपेंडेंट न्यूमेरिकल कराऊंगा, सबसे इंपॉर्टेंट ये है। तो एक परफेक्ट सा रिविजन आपका होने वाला है, ठीक है। चलो, बहुत सारी बातें अब मैंने कर ली है, ठीक है। तो भाई आज की ये कहानी मेरी जुबानी जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और पहला फॉर्मूला है बच्चों हमारे पास, the relation between the power and the force, means mechanical power का एक फर्स्ट फॉर्मूला, फिर मैकेनिकल पावर का दूसरा फॉर्मूला, हम दो फॉर्मूला यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो बेसिकली बच्चों अगर मैं बात करूं आपसे मैकेनिकल पावर की, तो हम इसको लिख सकते हैं एफ डॉट वी के टर्म्स में, ऐसे लिख सकते हो आप। पावर है स्केलर क्वांटिटी, एफ डॉट वी आप लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम सर। या अगर आपने इसको सिंपली मैक्स रूप में लिखना है तो दैट इज एफ वी आप इसको लिख सकते हो, राइट। ये वेक्टर फॉर्म हो गया और ये इसका जस्ट you know एक मैक्स फॉर्म आप यहाँ पे लिख सकते हैं, राइट। अब इस पर डिपेंडेंट क्वेश्चन यार कैसे कैसे आएंगे, आपने कैसे हैंडल करना है, कैसे सॉल्व करना है, वो सब कुछ आपको सिखाने वाला हूँ। तो इस फॉर्मूले डिपेंडेंट जो क्वेश्चन है ना बच्चों यहाँ पे, वो फाइव क्वेश्चन में है यहाँ पे गिवन है इस बुक के अंदर, और नहीं फोर है, दो मैं सॉल्व करूंगा, दो आप सॉल्व करेंगे, तरीका आपको पता चल जाएगा कि यूज कैसे करना है सर। यस, यही तो मेन है सर। यस बच्चों, जो सबसे पहला क्वेश्चन है ना वो आप डायरेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि F is the force, V is the velocity. देखो कभी भी आपको फोर्स एंड वेलोसिटी वेक्टर में गिवन होगी, डॉट प्रोडक्ट निकाल के आ जाना, पावर मिल जाएगी, सिंपल है। डॉट प्रोडक्ट आप सबको आता है कैसे कैलकुलेट करते हो। मैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू यूज करूंगा, आई मीन सॉल्व करूंगा, और मजा आएगा उसको सॉल्व करने में, ठीक है। चलो, तो उसने बोले car of mass 1250 KG is moving at thirty metre per second. एक कार है, चलो कार है, कार बना लेते हैं पहले, ठीक है। तो कौन सी कार आपको पसंद है?
वही बना लो आप अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। ये कार मैंने यहाँ पे बना दिया, ठीक है भाई। इसका जो मास दे रखा है बच्चों कार का, दैट इज 1250 केजी, और उसने बोला इसकी जो स्पीड दे रखी है दैट इज 30 मीटर पर second, something something. Okay okay. Its engine delivers 30 kilowatt while resistive force due to surface is 750 Newton. वो बोल रहा है इसका जो इंजन है ना, जो उसको पावर सप्लाई कर रहा है, यानी, अ, डिलीवर, अ, किलोवाट है, मतलब पावर इसके इंजन इसको सप्लाई कर रहा होगा ऑब्वियसली, दैट इज 30 किलोवाट, मतलब 30 into ten is to power 3 watt की पावर इंजन सप्लाई कर रहा है, ठीक है। इंजन ने इतनी पावर सप्लाई करी है, लेकिन जो रेजिस्टिव फोर्स है ड्यू टू सरफेस वो 750 न्यूटन है। मतलब यहाँ पे जो इसको अगर गाड़ी इधर को जा रही है, इसके अपोजिट जो रेजिस्टिव फोर्स लग रहा होगा यहाँ पे वो 750 न्यूटन लग रहा होगा। मतलब वो एक ऐसा फोर्स है, इंजन उसको आगे चलाने की कोशिश कर रहा है, रेजिस्टिव फोर्स उसका अपोज कर रहा है, अपोजिंग फोर्स मान के चल सकते हो आप, ठीक है। What max acceleration can be given in the car, तो बताओ इस कंडीशन में कार के पास कितना मैक्सिमम एक्सेलरेशन होगा, राइट, वो हमें बताना है। तो बच्चों यहाँ पे करना क्या है, तुमने पहले ये समझ लो तुम, ठीक है। तो सर ये पावर का फॉर्मूला यूज हो सकता है, बिल्कुल होगा, क्योंकि भाई पावर दे रखी है, फोर्स की बात कर रहा है, तो बच्चों हम यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे डेफिनेटली। तो पावर इज इक्वल टू है एफ नेट के बारे में सोचना है बस आपने, नहीं एक्सेलरेशन पूछ रहा है ना यार, एक्सेलरेशन पूछ रहा है, तो फिर आप चूँकि आपने एक्सेलरेशन निकालना है तो आप नेट फोर्स निकालना पड़ेगा कितना है, और इज इक्वल टू एम ए, ठीक है। जो भी मैक्स एक्सेलरेशन यहाँ पे निकालना है तो उसका नेट फोर्स आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मास कार का ऑलरेडी दे रखा है, बट कार पे कितना नेट फोर्स लग रहा है वो देख लो। देखो भाई कार जब आगे जा रही है तो इंजन ने जो पावर सप्लाई किया है वो इतनी है, और पावर सप्लाई करना मतलब फोर्स अप्लाई करना, उसको to, uh, you know supply, uh, to increase the velocity and all, right, to provide the velocity you can say, और अपोजिंग फोर्स दे रखा है, तो हमें ये चाहिए कि यार जो इंजन ने फोर्स प्रोवाइड किया होगा का-, कार को वो कितना है। तो हम इस पी की हेल्प से बच्चों फोर्स निकाल लेंगे इस फॉर्मूले से, simple, this is the formula. तो पावर है 30 into ten is to power 3 guys, और this is the force which is provided by the engine, F मान लो आप इसको, एंड उस its velocity for to provide the velocity 30। तो यहाँ से 30 पूरा कैंसिल हो गया, फोर्स आ गया 1000 न्यूटन, यानी ये वो फोर्स है जो कार ने सप्लाई किया होगा भाई, समझ गए ना। और कार का अपोज कौन कर रहा है, इतना फोर्स है, तो कार को आगे को कितना फोर्स लग रहा है, 1000 न्यूटन, अ, 1000 न्यूटन, पीछे को कितना लग रहा है उसको अपोज करने के लिए 750। तो नेट कितना हुआ, तो नेट हुआ 1000 माइनस 750, क्योंकि ये इसका अपोज कर रहा है तो नेट बचेगा उतना ही उसके पास। मास है 1250 गाइज, और ए मैक्स आपने निकालना है। सो दिस इज 250 and this is 1250 and this is A max. बाकी आप समझदार हो, यहाँ से क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे, no problem at all, right.
तो भाई one by five metre per second आ रहा है, आप देख भी सकते हो, कर सकते हो। बस मैंने बताना था कि कैसे सॉल्व करना है, कैसे अप्लाई करना है कंसेप्ट, कैसे सॉल्व करके आ सकते हो आप ईजिली। ओके बच्चों, तो ये था हमारा पहले कंसेप्ट का, पहले फॉर्मूले का पहला क्वेश्चन। अमेजिंग था ना? यस, गलती नहीं करने का बॉस। इंजन जो हम गाड़ी चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, कार चलाते हैं, भाई कुछ भी व्हीकल हम चला रहे हैं ना, तो हमारा इंजन फोर्स प्रोवाइड कर रहा है ना उसको स्पीड बनाने के लिए, मतलब इंजन की जो पावर है वो फोर्स इंटू वेलोसिटी में कन्वर्ट हो रही है, ठीक है। तो वहाँ से हमने फोर्स निकाल लिया कि कार को इंजन ने कितना अप्लाई करा है, और जो उसका अपोज कर रहा था तो भाई वो अपोज कर रहा है, तो एक्चुअल में से जो अपोज कर रहा है उसको सब्ट्रैक्ट कर दो, जो रिमेनिंग होगा वो वहाँ पे काम कर रहा होगा। क्लियर है, जो उसको एक्सेलरेशन देने वाला है, ठीक है। चलो भाई क्वेश्चन नंबर टू की बात कर लेते हैं। यानी आप फर्स्ट क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया था, वो जस्ट डॉट प्रोडक्ट आप कर लेंगे। सेकंड मैंने करा दिया, थर्ड आपने करना है, मतलब हो जाएगा, बहुत ईजी है, डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करोगे हो जाएगा। फोर्थ मैं यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ अगेन, है तो वो भी ईजी बट डिस्कस कर लेते हैं कैटेगरी वाइज, राइट। ओके धुरंधर खिलाड़ियों, जल्दी से क्वेश्चन देख लेते हैं। जिन बच्चों के पास बुक है वो बुक से देखेंगे, जिनके पास बुक नहीं है वो यहाँ पे इसको जल्दी से पढ़ के अप्लाई करेंगे। सारा डेटा ना नोट कर लिया करो पहले। देखो क्वेश्चन करने के ऑसम सा तरीका होता है, just read the question very carefully, write down the given information in the question, then and, and then also write down the value you have to find out in the question, right. और अगर जो निकालना है उसका फॉर्मूले के बारे में सोचो, जो उसमें मिसिंग है उसके बारे में सोचो, स्टेप बाय स्टेप, फिर देखो क्वेश्चन कैसे नहीं होंगे बॉस, ठीक है। हाँ, कॉन्सेप्ट और फॉर्मूला तो पता होना चाहिए भाई, ठीक है। A sixty watt, no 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 sorry, a sixty horse power electric motor, एक इलेक्ट्रिक मोटर है जिसकी पावर दे दी है, और पावर दी है बच्चों सिक्सटी हॉर्स पावर, और हॉर्स पावर को आप वॉट में कन्वर्ट करेंगे तो आपको पता है सेवन फोर्टी सिक्स वॉट में आप इसको कन्वर्ट कर लेंगे। तो दिस इज योर पावर, ठीक है बॉस, ठीक है सर। तो, आ, okay, lifts an elevator having a maximum load capacity of 2000 KG. एक एलिवेटर को ये इतनी पावर देके हम लिफ्ट कर रहे हैं, ऊपर को लेके जा रहे हैं, जिसकी लोड कैपेसिटी है 2000 केजी। मतलब इस तरीके से मान लो एक एलिवेटर है और इसका खुद का जो वेट है, क्योंकि इसका मास उतना है, तो ये 2000 केजी है, उसकी लोड कैपेसिटी इतनी है, ठीक है। तो देखिए इतना बन जाएगा, ये एम है इंटू जी, ठीक है, इतनी हो गया उसका टोटल वेट। तो अगर ये लिफ्ट ऊपर को जा रही है बच्चों, तो अगर ऊपर को जा रही है lift, if the frictional force on the elevator is 4000 newton, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स है, चूँकि लिफ्ट जा रही है ऊपर को, तो फ्रिक्शन फोर्स तो नीचे को ही लगेगा ना, तो फ्रिक्शन फोर्स भी नीचे को लग रहा है। तो लिफ्ट पे फिलहाल दो फोर्स लग रहे हैं, फ्रिक्शन फोर्स नीचे को अपोजिट टू द वेलोसिटी, और वेट तो ऑब्वियसली नीचे को ही है। तो नेट फोर्स कितना लग रहा है इस पे, नेट फोर्स डाउन डायरेक्शन में, एक तो उसका इटसेल्फ वेट, एक फ्रिक्शन। तो इटसेल्फ वेट है बच्चों 2000 इंटू टेन से और मल्टीप्लाई करेंगे आप, फ्रिक्शन फोर्स आपको ऑलरेडी गिवन है and that is 4000 I think, right. और ये बन जाएगा that is 20,000 plus 4,000 means you can write that is 24,000, right. इतना न्यूटन नेट फोर्स लगेगा। ये तो क्लियर होगा ना, एलिवेटर ऊपर को जा रहा है, फ्रिक्शन नीचे को लगेगा, वेट पहले से नहीं, तो नेट फोर्स कितना है ऐड कर दो ना भाई। Okay sir, the speed of the elevator at full load is close to, तो बताओ उसकी स्पीड कितनी होगी एलिवेटर की फुल लोड कंडीशन में। तो भाई स्पीड निकालने के लिए पावर दे रखी है, फोर्स हमने निकाल लिया, तो फॉर्मूला तुम्हारे पास बच गया, that is F is equal to Sorry, P equal to F into V. तो ये P आपको दे रखा है, ये रहा देखो, है ना, 60 इंटू सेवन फोर्टी सिक्स, फोर्स आप निकाल चुके हैं 2400 इंटू वी, वी निकाल लेना भाई, सॉल्व तुमने करना, फटाक से कर लेना, टेंशन नहीं लेने का, बहुत जल्दी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो और क्वेश्चन का आंसर आपका नियर बाई 1.9 के आसपास आएगा मीटर पर सेकंड क्लोजली, राइट। ये आपने करना, देखो भाई सब कुछ करा के दे दे मैंने, इतनी कैलकुलेशन तो कर लोगे ना, बचपन में सीखा ना how to multiply the numbers, right. Yes sir, बचपन में यही तो सीखा था, यही तो हम करते थे, लेकिन बहुत दिक्कत भी होती थी सर, बहुत कैलकुलेशन करनी पड़ती थी। अब काम भी तो आ रही है ना बस बचपन की चीज़ें, है कि नहीं। तो this is your first formula dependent numerical problems, right. अब हम सेकंड फॉर्मूला की बात करते हैं, वो भी मैकेनिकल वाला ही है। अब देखते हैं उसमें डिफरेंट तरीके से पावर को और कैसे लिख सकते हैं और उसमें डिफरेंट तरीके से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। कम ऑन गाइस, चलो बच्चों जो सेकंड फॉर्मूला है ना मैकेनिकल पावर का, इसमें इस तरीके से बात की जाएगी कि जो पावर है it also can be written as, क्योंकि पावर को हम वर्क अपॉन टाइम लिखते हैं और वर्क को अगर हम किसी चीज को लिफ्ट करा रहे हैं किसी हाइट पे या हाइट से नीचे को लेके आ रहे हैं, कितना वर्क करना पड़ता है, that is equal to its potential energy, that is T divide by T. तो अगर कभी ये वाला पोटेंशियल एनर्जी वाला कंसेप्ट यूज हो कि हाइट पे वाटर को लेके जा रहे हैं या ऊपर से नीचे लेके आ रहे हैं, समथिंग लाइक दैट, मतलब समझ गए होंगे आप, ठीक है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो M G H by T के रूप में आप सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। जैसे डैम होते हैं भाई, एक हाइट तक पानी को हम डैम में स्टोर करते हैं, फिर उसको स्ट्राइक कराते हैं हम टरबाइन पे, तो एक हाइट से आता है, या पहाड़ों से पानी गिर रहा है समथिंग लाइक दैट, नीचे हिट कर रहा है तो स्ट्राइक से आता है, या नीचे से आप पानी मोटर के, इलेक्ट्रिक मोटर के थ्रू लिफ्ट करते हैं, अपनी घर के ऊपर की टेरिस पे जो टंकी रखी होती है उसको फिलअप कर लेते हैं, तो दैट इज लिफ्ट कर रहे हो आप, किसी हाइट तक लेके जा रहे हो एनर्जी को, राइट। तो एनर्जी उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पे स्टोर होती रहती है। तो भाई इसमें चार क्वेश्चन है इसके और मैं टू क्वेश्चन करने वाला हूँ, first and second, and remaining two, uh, third and fourth, that is similar type of question of first and second. तो आप खुद अटेम्प्ट कर लेंगे, नो प्रॉब्लम। तुम तो मुझे आइडिया भी लग जाएगा ना यार कि कैसे कर रहा हूँ मैं, राइट। तो that is the very first question, चलो उसको पढ़ लेते हैं। An engine pumps water through a hose pipe. अच्छा सर ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पहला ही क्वेश्चन अमेजिंग है मैन, ठीक है। An engine pumps water through a hose pipe, ठीक है sir. Water passes through the pipe and it leaves it with a velocity of 2 metre per second, ठीक है। मान लिया वाटर इससे पाइप से बाहर निकल रहा है और उसकी जो वेलोसिटी है बाहर निकलने की दैट इज 2 मीटर पर सेकंड की है, ठीक है sir. The mass per unit length of water in the pipe, mass per unit length यानी जो वाटर का मास होगा ना, बट इस पाइप की लेंथ के अकॉर्डिंग पर यूनिट लेंथ, यानी बच्चों मास पर यूनिट लेंथ, इसका मतलब क्या है, इसको बोलते हैं लीनियर मास डेंसिटी, म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में बताऊं, ठीक है, तो म्यू को हम लिखेंगे मास अपॉन लेंथ। और बच्चों अगर मास आपको नहीं दे रखा है, वाटर की डेंसिटी हमें पता होती है रो, और पाइप का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो होगा ए, तो उसमें कन्वर्ट की जा सकते हैं क्योंकि मास को लिख सकते हैं हम वॉल्यूम इंटू डेंसिटी और डिवाइड में है उसकी लेंथ। तो बच्चों यहाँ से थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो उसको, जिससे आगे पढ़ने से पहले क्वेश्चन सॉल्व करने पड़े बिल्कुल दिमाग में क्लियर हो जाए कि क्या करने जा रहे हैं।
तो यहाँ पे वॉल्यूम को क्या लिख सकते हो आप, पाइप का वॉल्यूम उसका एरिया इंटू उसकी लेंथ होती है, area into length into rho by L. देखो एल से एल कैंसिल, तो बेसिकली यहाँ जो म्यू है ना वो है product of area into density of water. और बच्चों इसकी वैल्यू दे रखी है आपको कि मास पर यूनिट लेंथ जो है ना वो 100 केजी पर मीटर है, मतलब म्यू यानी ए रो इक्वल टू 100 केजी ये पर मीटर दे दिया है। ये वैल्यू अगर कहीं रिक्वायर्ड होगी हम यूज कर सकते हैं। The product of area and the density of the water 100 दे रखा है भैया आपको, ठीक है, अगर कहीं यूज होगा तो we can use it. So what is the power of engine, आप पूछ रहा है बताओ इंजन की पावर क्या है, तो बहुत क्लियरली देखो ना यार, इंजन की अगर बच्चों पावर पूछ रहे हैं तो देखो पावर होती है force into velocity. Then how you can calculate this value guys, तो फोर्स इंटू वेलोसिटी होती तो है सर, बट सॉल्व कैसे करेंगे इसको? इक्वेशन नंबर 1 निकालो, पता है क्यों? क्योंकि अगर आपसे आंसर करा रहा है वो, और इसमें, अ, डेटा भी इसमें देखो फोर्स गिवन नहीं है, फोर्स हमें नहीं दे रखा है, वेलोसिटी चलो दे रखी है, ठीक है, वेलोसिटी दे रखी है, but force is not given in the question, then how we can solve the problem. तो बच्चों जो फोर्स होता है ना, अगर आप ध्यान से देखें फोर्स को हम क्या लिखेंगे, डीपी ओवर डीटी, यानी the rate of change of linear momentum, यहां से निकाल सकते हैं, क्योंकि पानी का मास भी है, उसकी स्पीड भी है, वो मूव कर रहा है, तो मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी और डिवाइड में टी, ऐसे लिख लो उसको, है ना। मोमेंटम को स्मॉल है तो स्मॉल में ऐसे लिख लो, अगर पूरा चेंज लेना है तो एम वी ले लिया मैंने, ठीक है, एम वी बाई टी। अब एम को फिर चेंज कर दो, तो देखो बच्चों यहाँ से जो फोर्स आएगा ना, फोर्स आएगा आपको, मास को लिखो volume into density, this is volume actually, this is V, इसको यू लिख लो जिससे कंफ्यूजन ना हो, तो दिस इज यू गाइस, ठीक है, और ये हो गया टी। अब ये जो वी है ये वॉल्यूम था, वॉल्यूम को लिखेंगे आप उसका एरिया इंटू उसकी length into rho into U by T, और ये लेंथ अपॉन टाइम, देखो वेलोसिटी बनेगी ना उस पर्टिकुलर लेंथ में जो वाटर की वेलोसिटी होगी, डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो ये भी वेलोसिटी बन गई। तो यहां से फोर्स को आप लिख सकते हो ए यू रो यू, तो ये बन जाएगा ए रो यू स्क्वायर, है कि नहीं boss? This is your force, इसको यहां पुट कर दो तो पावर आ जाएगी भाई लोग। तो पावर हम यहां से निकालेंगे, this is A rho U square into U, पहले से ही था, इसको भी यू मानो वेलोसिटी को, तो भाई लोग ये हो जाएगा ए रो यू क्यूब। कभी कभी ये रिजल्ट भी पूछ लिया जाता है कि जो भाई आपका, अ, पाइप है ना, होज पाइप है ना, उसके अंदर जो पावर होगी वो यू पे कैसे डिपेंड करेगी, तो यू की पावर 3 पे डिपेंड कर रही है। अब देखो ये ऑलरेडी आप निकाल चुके हो ए इंटू रो की वैल्यू, ये रही है ना, कमाल का क्वेश्चन। तो power you can write 100 into और you, you can, you can write जो गिवन है दैट इज 2 और 2 का क्यूब यानी 800 watt. Man this is the power, right, this is the power of water, uh, sorry of engine, है ना, of engine. What is the power of engine वो पूछा गया था, and this is the power. तो इतने वॉट की पावर वहां पे इंजन को, अ, सप्लाई करनी ही पड़ेगी पंप करने के लिए वाटर को थ्रू द होज पाइप।
तो मेन ये नहीं है कि आंसर क्या आया वो तो आना ही था, बट मेन ये है कि how to solve the problem, how to understand the concept, right, how to deal with this type of questions, ये आपने टैकल करने हैं। तो अमेजिंग क्वेश्चन है, नो डाउट गाइज, इसको आपको करना है, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना है, सिमिलर टाइप का आएगा तो उड़ा देना। अब हम क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे क्योंकि 3 एंड 4 सिमिलर टाइप के हैं, जैसे 3 है वैसे ही सब कुछ है और डायरेक्ट आप कर, कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। भाई तुमने भी तो करना है एफर्ट, प्रैक्टिस। मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, मैं आपके साथ हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे सॉल्व करने, मैं आपको टेक्निक सिखा रहा हूँ न्यूमेरिकल करने के। And this is my USP कि हर बच्चे को न्यूमेरिकल केवल कराने नहीं है, उसको कराने सिखाने हैं, जिससे उसको हर कैटेगरी का न्यूमेरिकल करना खुद में आ जाए और उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम न्यूमेरिकल सॉल्विंग फिनिश हो जाए। नॉट फॉर कि like don't go for only for solution, right. Solution आप देखते हैं, करते हैं, देन आफ्टर भूल जाते हैं, नए क्वेश्चन डिजीज चेंज होकर आती है आपसे, फिर नहीं होता। प्रोसेस सीखो, how to deal, how to solve, how to apply the concept, right, तब बिल्डिंग बनेगी बॉस स्ट्रांग। ओके चलो बच्चों, ये है क्वेश्चन नंबर 2। अ, इसमें बोला गया an engine pumps up 100 KG of water through a height of 10 metre in 5, uh, second. एक इंजन है, सपोज करो वो यहाँ से वाटर को पंप कर रहा है, है ना, कितनी हाइट तक लेके जा रहा है, हाइट दे रखी है बच्चों आपको 10 मीटर, और उसको यहाँ से यहाँ तक ले जाने में समय लग रहा है दैट इज, uh, आई थिंक 5 सेकेंड का, 5 सेकंड का टाइम लग रहा है उसको लिफ्ट कराने के लिए। तो यार चूंकि यहाँ पे हाइट की बात कर रहा हूँ ऑब्वियसली, और मास ऑफ वाटर भी दे रखा है, कितने वाटर को आप यहाँ से लेके गए, दैट इज 100 KG. Given that the efficiency of engine, जो भी इंजन आपने यहाँ पे यूज करा होगा, ये इंजन है, लेट्स सी, ये इंजन है जो इसको लिफ्ट कराने के लिए इंजन यहाँ से यूज किया, उसकी एफिशिएंसी दे रखी है इसमें, एंड दैट इज 60% एफिशिएंसी है। तो बच्चों यहाँ पे एफिशिएंसी का कंसेप्ट आ गया, वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो पावर ऑफ इंजन बता दो, तो बताओ इंजन की पावर कितनी है, यानी इंजन की भी तो खुद की पावर होगी इनपुट, और इंजन जो यहाँ पावर सप्लाई करेगा उसी के थ्रू ये पानी ऊपर जाएगा, यानी पानी फाइनली हम किसी हाइट तक लेके जाना चाहते हैं तो पावर आउटपुट है ना, कितनी पावर वहाँ पे, आ, वहाँ पे उसने सप्लाई करी है, सप्लाई करी है और उसके थ्रू कितनी पावर लगी उसको ऊपर लेके जाने के लिए। तो बच्चों जब भी एफिशिएंसी गिवन होना, तो efficiency is the ratio of the output power over input power into 100%, अगर ये परसेंटेज में दे रखा है, काम खत्म, डन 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 मैन। तो अगर ये परसेंटेज में दे रखी है दैट इज 60%, तो लिख दो 60 by 100 is equal to power output over power input. हमें पावर इनपुट निकालना है क्योंकि उसने इंजन की पावर पूछी है, राइट। हम जब इसको इंजन सप्लाई करेगा ना तो वो इसकी इनपुट पावर है, आउटपुट जो लिफ्ट करेगा, राइट। तो आउटपुट पावर को बच्चों लिखते हैं हमेशा एम जी एच ये और बाई टी, जो अभी फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, ठीक है, और डिवाइड में इनपुट पावर, बस सारी वैल्यूज पुट कर दो, आपका आंसर बन जाएगा। तो यहाँ से कैंसिल, सिक्स बाई टेन आ गया यार, और एम कितना है हंड्रेड, हंड्रेड है सर, और इंटू टेन, हाइट कितनी है सर टेन, जी भी टेन, हाइट भी टेन, और नीचे टाइम, टाइम कितना है फाइव इंटू इनपुट पावर, ठीक है, this is input power. Solve कर सकते हो, no problem at, at all I think. तो यहाँ से इनपुट पावर आ जाएगी, वही आपका आंसर बन जाएगा बच्चों, ठीक है।
तो आई थिंक ऑलमोस्ट यहाँ से 3.3 किलो वोल्ट का आंसर आने वाला है, जो कि आप चेक कर लेंगे, नो प्रॉब्लम, ठीक है, वो कर लेंगे आप, है ना, टन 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 में मान के चल रहा हूँ, ठीक है। मैंने आपको कंसेप्ट बताना था कि इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे डील करना है और एफिशिएंसी किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। This is how you can use it, but ध्यान रखना कौन सी इनपुट है कौन सी आउटपुट है। डन, ओके सर, तो बाकी क्वेश्चन हम कर लेंगे ना सर, बिल्कुल कर लोगे, ये मैं मान के चल रहा हूँ, आप ही नहीं करना है बस, ठीक है। चलो बच्चों ये था फॉर्मूला नंबर 2। अब चलते हैं formula number 3, that is also amazing, और हर साल इस पे क्वेश्चन आ रहा है NEET में भी, JEE में, मेन में भी, and that is not a big issue, क्योंकि बहुत ही आसानी से आप क्वेश्चन को हैंडल कर सकते हैं अगर बेसिक मैथमेटिक्स का calculus part, you know basic differentiation, basic integration आपको आता है तो बहुत अमेजिंगली आप क्वेश्चन को क्रैक कर सकते हैं, है ना। तो फंसेंगे नहीं, फंसेंगे नहीं तो मतलब फंसेंगे नहीं तो कैसे फंसेंगे, नहीं फंसने दूंगा ना, राइट। तो चलो नेक्स्ट फॉर्मूला देखते हैं क्या है बॉस। ओके बच्चों नेक्स्ट फॉर्मूला है हमारे पास। देखो भाई जब भी कभी वेरिएबल फोर्स गिवन होना और आपसे वर्क डन पूछे तो हमें पता है भाई कैसे करते हैं फॉर वेरिएबल फोर्स, यानी जो पोजीशन टाइम डिपेंडेंट फोर्सेज होते हैं उनका वर्क डन कैसे निकालते हैं। तो वर्क डन हम हमेशा इंटीग्रेशन यूज करते हैं। मान लिया आपका जो फोर्स है वो केवल एक्स पे डिपेंड कर रहा है तो उसकी लिमिट लगा देंगे एक्स वन से एक्स टू, राइट। जैसे आपको फोर्स केवल दे रखा है x square plus two x या कुछ भी एक्स है केवल, उसमें सिंगल वेरिएबल है। लेकिन अगर आपको फोर्स बच्चों वाई के टर्म्स में दे रखा है तो भी यहाँ बस वाई आ जाएगा, तब वहाँ लिमिट वाई वन से वाई टू चली जाएंगी, दैट सिंपल, राइट। अगर आपको दे दे जैसे टू वाई प्लस फाइव दे दिया तो भाई एक ही वाई पे डिपेंड कर रहा है तो वर्क डन आप लिख देंगे, इंटीग्रेशन लिमिट भी वाई की ले लेंगे और यहाँ पे जो फोर्स है वो लिख देंगे और डी वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर देंगे, दैट, दैट सिंपल। और अगर बच्चों आपको कोई फोर्स दे रखा है, लेट्स सी इस तरीके से two x i cap plus three y j cap something like that, मतलब एक से ज्यादा वेरिएबल पर डिपेंड कर रहा है, बस ये ध्यान रखना जब फोर्स एक्स पे भी डिपेंड करे वाई पे भी, तो नेट फोर्स निकालना है, एक्स का वाई का ऐड कर देना। मतलब नेट फोर्स निकालने के लिए, वर्क डन निकालने के लिए आपको एक्स की लिमिट लगानी पड़ेगी, एफ एक्स का फोर्स ले लेंगे, फिर जो वाई वाला है वो वाला फोर्स ले लेंगे और वाई की लिमिट लगानी पड़ेगी, और जेड होगा तो वो भी ले लेंगे आगे, समझ गए ना। आई का कोफिशिएंट एफ एक्स देगा और जे का कोफिशिएंट आपको एफ वाई का कंपोनेंट देगा। मैं ये लिख के बता रहा हूं आपको पहचान कैसे करनी है, क्वेश्चन कैसे आएंगे, सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। देख लो तरीका क्या है। वेरिएबल केस जब भी आएगा सर पता कैसे चलेगा, फोर्स की वैल्यू आपको डिस्टेंसेस पोजीशंस के टर्म्स में गिवन होंगी, एक्स वाई या जेड के टर्म्स में, समथिंग लाइक दैट, या डिस्प्लेसमेंट गिवन होगा टाइम के टर्म्स में, या वेलोसिटी गिवन होगी टाइम के टर्म्स में, इस तरीके से क्वेश्चन भी आ सकते हैं। मतलब वेरिएबल होना चाहिए, ठीक है, जो चेंज हो रहा हो और उसको इंटीग्रेशन मेथड का यूज करेंगे। जो उसमें बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन है ना वो बहुत ईजी है, मतलब चलो कर लेता हूँ मैं, पता क्यों कर रहा हूँ, आपके लिए कर रहा हूँ। चलो ठीक है, थोड़ा सा बता देता हूँ कि how to deal with this type of problem. वैसे तो आपने पूरे साल भर मेहनत करके पढ़ाई करी ही है, फिर भी चलते से बता देता हूँ मेरा क्या जा रहा है, राइट। तो सीखना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 1 अगर आप देख पा रहे होंगे बच्चों बहुत clearly, work done by the force, force दे रखा है यहाँ पे वेक्टर में, and, uh, this is minus six I, uh, six cube i cap इतना न्यूटन।
इन डिस्प्लेसिंग द पार्टिकल बहुत ही आसान है, 4 metre to x is equal to minus two metre. बस ये ध्यान रखना लिमिट क्या दे रखी है। और ये जो फोर्स है ना, अगर आप ध्यान से देखिए केवल ये एक्स पे डिपेंड कर रहा है, तो हमें वेक्टर से मतलब नहीं है, हमें देखना है कि फोर्स एक्स पे डिपेंड कर रहा है कि नहीं, या वाई पे या जेड पे, सिंगल वेरिएबल है। तो भाई ये वाला डायरेक्ट फॉर्मूला आप यूज कर लो। तो वर्क डन आप लिखेंगे इंटीग्रेशन एक्स वन से एक्स टू, और फोर्स दे रखा है बच्चों, आई कैप को हटा के पूरा ले लो with sign, six x cube into d x. तो जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे बच्चों तो पहले क्या करो, माइनस सिक्स तो कांस्टेंट है बाहर ले लेंगे, इंटीग्रेशन में फोर टू माइनस जा रहा है तो फोर टू माइनस टू जा रहा है, और यहाँ पे एक्स की क्यूब है इंटू डी एक्स, ठीक है। अब सिंपल इंटीग्रेशन करना है, बिल्कुल करना है सर, तो माइनस सिक्स, तो यहाँ पे x का क्यूब है तो x का फोर हो जाएगा और डिवाइड में फोर हो जाएगा और लिमिट फोर से माइनस टू लगेंगे। तो ये देखो सिक्स बाई फोर बाहर आ जाएगा, that is six by four, और माइनस का साइन बाहर है, गलती से भी मत भूल जाना। और x की पावर फोर है यहाँ। अब हमें पता है जब हम x की जगह अपर लिमिट पुट करेंगे फिर माइनस करके लोअर, तो मैं माइनस टू पुट करूंगा पहले, फिर माइनस लगा के लोअर वैल्यू पुट करूंगा, ठीक है। इसको सॉल्व कर लूंगा, आंसर आ जाएगा, व्हाटएवर जो भी होगा। And that's, uh, the little bit calculation you can solve. This is how you can attempt the question. Easy था, टेंशन नहीं है, बस मैंने बताया कि यूज कैसे करना है। अब मैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन की डिस्कशन करने जा रहा हूँ दोस्तों। Question number two, question number three, last को क्वेश्चन बचेगा वो खुद उड़ा देना, उड़ा दोगे ना? यस सर, बिल्कुल। तो चलो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हम टू की बात करेंगे, राइट। ओके भाई लोग, उसने क्वेश्चन नंबर टू में ना डायरेक्ट ही बोल दिया कि the variable force given by the two dimensional vector, मतलब टू डी में है भाई, तो वेक्टर दे रखा है आपको minus six x cube i cap plus, बिल्कुल वैसा ही है जैसे पहले वाला, बस ये एडिशनल हो गया, देखो बाकी वैल्यू सेम ही नहीं है। तो बच्चों जब भी वेक्टर फॉर्म होना तो आई का कोफिशिएंट जो होगा उसको हम एफ एक्स लिखेंगे जब दो वैल्यूज गिवन हो, और जे का कोफिशिएंट जो होगा उसको हम एफ वाई लिख लेंगे। तो एफ वाई जो है वो ऑलरेडी कांस्टेंट है, वाई के अकॉर्डिंग चेंज नहीं हो रहा, लेकिन एफ एक्स एक्स पे डिपेंड कर रहा है, लेकिन करना वैसे ही है। तो वो बोल रहा है कि अगर फोर्स ये है तो देखो यहाँ फोर्स डिपेंड कर तो रहा है ना, वेरिएबल फॉर्म में है ना भाई, और वो उसको टू डी में भी मान के चल रहा है तो दोनों में निकालना पड़ेगा। What is the change in kinetic energy of the particle as it move from the point with the coordinate, और इसको इस फोर्स को अप्लाई करके एक पॉइंट ए से दूसरे पॉइंट बी तक शिफ्ट कर रहे हैं। पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट बच्चों दे रखे हैं टू कॉमा थ्री, और जहां पे लेके जा रहे हैं दैट इज थ्री कॉमा जीरो। और हमें पता है पहला नंबर एक्स के लिए होता है, तो ये एक्स वन मान लो और एक्स वन इसका ये बन जाएगा एक्स टू, तो ये लिमिट गई एक्स की लिमिट। फिर ये वाला जो होता है ये वाई वन और ये वाला जो होता है ये वाई टू, ये लिमिट्स मिल गई हमें एक्स और वाई की। डन डन डन। बट यहाँ पे कमाल की बात है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी पूछा है ना कि वर्क डन। तो बच्चों अगर आपको याद हो <laughs> ये वर्क एनर्जी थ्योरम से आप उड़ा सकते हो, क्योंकि जो वर्क होता है वो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के इक्वल होता है, तो इसको निकालने के लिए वर्क ही निकालना है भाई अल्टीमेटली, ठीक है। तो वर्क हम निकाल लेंगे पहले एक्स के लिए, एक्स वन से एक्स टू, और उसका वैल्यू ये रहा minus six x cube into d x. फिर निकालेंगे वाई के लिए, वाई वन से y two and that is four, क्योंकि यहाँ केवल फोर है, इंटू डी वाई।
ठीक है बॉस। तो यहाँ पे आप ध्यान से देख रहे होंगे माइनस सिक्स बाहर आ गया बच्चों, और लिमिट दे रखी है इसकी एक्स वाली टू से three, this is three and x cube d x, ठीक है सर। और यहाँ पे फोर बाहर आएगा, यहाँ लिमिट बनेगी डी वाई का इंटीग्रेशन केवल वाई बचेगा, ये इंटीग्रेशन कर ही दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि फोर ही है ना, कांस्टेंट है ये तो, और लिमिट लग जाएँगी वाई वन से वाई टू, और वाई वन की वैल्यू कितनी है भाई लोग, three to zero, that is three to zero, clear. इसको सॉल्व कर लो। अब देखो माइनस सिक्स और यहाँ बनेगा एक्स की पावर थ्री है, इंटीग्रेशन में एक और ऐड हो जाता है तो फोर हो जाएगा, और फोर से डिवाइड कर दो, बाहर कर दो उसको, लिमिट है टू से थ्री। यहाँ पे देखो कितना आ रहा है, प्लस फोर, पहले वाई की जगह अपर वैल्यू माइनस करके लोअर वैल्यू, यही पुट करते हैं, ठीक है ना, कूल है। अब बच्चों यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसको सॉल्व करना है, बस कुछ नहीं करना है, सॉल्व कर लेना है। तो यहाँ पे इसको सॉल्व कर लो आप, माइनस थ्री बाई टू आ जाएगा, इसको कैंसिल कर लो टू से, और x की जगह पहले अपर लिमिट फिर माइनस करके लोअर लिमिट, यानी थ्री आ जाएगा इसके, और इसका फोर पावर एंड टू इसकी फोर पावर, और बच्चों यहाँ बच गया माइनस का ट्वेल्व। इसको सॉल्व कर लेना यार, क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा, टेंशन नहीं लेने का, हो जाएगा ना, कर लोगे फटाफट, यस सर डेफिनेटली कर लेंगे। दिख रहा है अब तुम्हें यहाँ पे क्या आंसर करना है, नो प्रॉब्लम, बस मैंने ये बताना कि डील कैसे करना है भाई, ठीक है। फाइनल आंसर आपने कैलकुलेशन कर लेना है, तो तरीका मैंने आपको बता दिया। बहुत प्यारे से छोटे से क्यूट से क्वेश्चंस आते हैं, डरने का नहीं है, और गलत को जो छोटा है वही खोटा है, मतलब सिली मिस्टेक होने के चांस होते हैं, जो ईजी क्वेश्चन होता है, सिली मिस्टेक नहीं करनी है, समझ गए। चलो डिस्कस कर लेता हूँ, थोड़ा सा डिफरेंट है, दैट्स वाई उसके थ्रू मैं आपको एक कंसेप्ट भी और भी बता दूँगा, एंड अमेजिंगली फिर उस टाइप के कैटेगरी क्वेश्चंस भी आप बहुत अच्छे से सॉल्व करके आ सकते हैं, बस without any hesitation, without any mistake. Okay okay बच्चों, here we go and this is the last question of this particular concept and formula. देखो इसमें पता है क्या बोला है, बहुत शिद्दत से प्यार से पहले पढ़ लो, जैसे मैंने बोला जो लिखा, जो लिखा है उसमें उसको नोट कर लो, जो पूछा गया उसके कंसेप्ट को सोचो, right. A body of mass 0.5 KG travels on a straight line, यानी बॉडी है जिसका मास दे दिया बच्चों 0.5 केजी, जो कि स्ट्रेट लाइन पे ट्रैवल कर रही है विद अ वेलोसिटी, वेलोसिटी दे रखी है three x square plus four and that is metre per second. Oh that's great. The net work done by the force during its displacement, net work done पूछा है भाई लोग, है ना, ये वर्क डन पूछा है आपसे ड्यूरिंग इट्स डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट दे रखा है from x equal to zero to x equal to two metre, मतलब ये लिमिट्स भी मान सकते हो आप, या फिर यहाँ जीरो से उसको टू मीटर तक वो शिफ्ट कर रहा है, उसका डिस्प्लेसमेंट है ऑब्वियसली, ठीक है। तो जब भी कभी बच्चों देखो ध्यान से, मैं डायरेक्ट बताता हूँ जिससे टाइम भी वेस्ट ना हो आपका, राइट। जब भी वेलोसिटी गिवन हो ना कि फोर्स और वर्क पूछे, देखो वेलोसिटी है, फोर्स तो नहीं है ना, तो देखो यहाँ अगर फोर्स होता तो हम यूज कर रहे थे एफ, अ, जो भी था डी एक्स, मतलब अगर एक्स वन से एक्स टू जा रहा है लिमिट, एक्स का फोर्स है तो डी एक्स लिखेंगे, वाई का है तो डी वाई लिखेंगे, समथिंग लाइक दैट। बट यहाँ पे चूँकि वेलोसिटी दे रखी है, फोर्स तो है ही नहीं, तो हम फोर्स नहीं निकालेंगे यहाँ पे, राइट। हम डायरेक्ट मेथड यूज करेंगे। जब भी वर्क डन बच्चों निकालना हो ना तो, और वेलोसिटी गिवन हो तो हमेशा वर्क एनर्जी थ्योरम यूज करो, that is amazing, very direct concept बता रहा हूँ मैं आपको, फोर्स नहीं निकालना पड़ेगा, राइट, पूरी लेंथी कैलकुलेशन फिनिश। तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी को हाफ एम वी फाइनल और वी इनिशियल का स्क्वायर लिख सकते हो। This is the way to solve, another way to solve the problem. Amazing concept man, right, cool.
And now how you can, uh, solve the problem. देखो बच्चों, जो वेलोसिटी दे रखी है वो x पे डिपेंड कर रही है और x की पहली वैल्यू है जीरो, तो यहां से पहली वेलोसिटी मिल जाएगी यानी इनिशियल, और जो, uh, डिस्प्लेसमेंट इसका सेकंड वाला है दिस इज, तो यहां से फाइनल वेलोसिटी मिल जाएगी। हो गया। तो देखो कैसे निकालेंगे सर, देखो जब आप इनिशियल वेलोसिटी निकालेंगे यहां से तो x की जगह जीरो पुट करो, तो थ्री इंटू जीरो का स्क्वायर प्लस फोर, तो ऑब्वियसली इनिशियल वेलोसिटी आपकी फोर मीटर पर सेकेंड आ गई, सिंपल डायरेक्ट, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी मिलेगी फाइनल डिस्प्लेसमेंट टू पर, तो थ्री इंटू टू का स्क्वायर प्लस फोर, तो that is four twelve plus four that is sixteen. तो बच्चों ये वैल्यू दोनों यहाँ पे पुट करनी है आपने। अब देखो मचा डालो, this is mass and what is the mass zero point five and sixteen का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। सॉल्व कर डालेंगे तो सॉल्व कर डालेंगे तो हाफ इंटू जीरो पॉइंट फाइव, तो गाइस ये हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, राइट, माइनस ये हो जाएगा, अ, सिक्सटीन। तो सॉल्व कर लेना, डायरेक्ट आंसर आपको दिख जाएगा, पंगे वाली बात है ही नहीं मैन, राइट। इतना तो कर लोगे ना, यस सर। कंसेप्ट मैंने बता दिया ना, यस सर। देखो फोर्स निकालने की जरूरत नहीं पड़ी ना, यस सर, बिल्कुल। Very amazing expression, work energy theorem के अकॉर्डिंग रिलेशन, डन डन डन। तो बच्चों ये था फॉर्मूला नंबर यानी कंसेप्ट नंबर फॉर्मूला नंबर थ्री का, अ, लास्ट क्वेश्चन जो हमने डिस्कस करा है। अब नेक्स्ट फॉर्मूला चलेंगे, दैट इज आल्सो अमेजिंग, उस पर भी क्वेश्चन हर साल पूछे जा रहे हैं, तो अमेजिंग है यार। जितने भी कंसेप्ट मैं यार डिस्कस करूंगा ना, डोंट वरी, कंप्लीट चैप्टर आपका रिवाइज भी होने वाला है, इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड फॉर्मूलाज आपके रिवाइज होने वाले हैं, और रिमेनिंग जितने भी कंसेप्ट बचते हैं इस बुक के अंदर हमने सॉल्व करके दे रखे हैं, और पूरे साल आपने मेहनत भी करी है, वहां से भी सीखा है, तो उसकी तो कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है। ओके बच्चों, सो बात कुछ ऐसी है कि बस पहले पढ़ लेते हैं फिर ही पता चलेगी कैसी है, ठीक है। The elastic potential energy the work done in extending spring from x one to x two, मतलब वो बोल रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई स्प्रिंग है लेट्स सी, और हमने इस पे कोई फोर्स लगा दिया तो ये स्ट्रेच करेगा ना, लेट्स सी एक्सटेंशन हो जाएगा एक्स वन से एक्स टू तक, स्ट्रेच कर गया, इसकी लेंथ इंक्रीज कर गई फोर्स लगाए लगाने के बाद, अप्लाई करने के बाद। तो पता क्या बोल रहा है कि बताओ कितना वर्क डन करना पड़ेगा भाई उसको एक्सटेंड करने के लिए from the position x one to x two. तो वर्क डन बच्चों हमेशा याद रखना चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के इक्वल होता है, और जो स्प्रिंग को आप कंप्रेस करो एक्सटेंड करो उसकी elastic potential energy half K X square होती है, ये आप सबको पता है, राइट, समझ गए ना, यस। तो जब आप चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालोगे बच्चों तो वर्क को आप लिखेंगे फाइनल माइनस इनिशियल, जहां से दोनों वैल्यू जब आप पुट करोगे तो वर्क निकल के आएगा हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर, जो भी उसकी इनिशियल और फाइनल पोजीशन गिवन होगी आफ्टर एक्सटेंशन। यहाँ पे बस इस फॉर्मूले को याद रखेंगे तो क्वेश्चन हो जाएगा। अच्छा एक चीज और अमेजिंग बता दूं, ये जो पोटेंशियल एनर्जी है ये देखो के और एक्स पे डिपेंड कर रही है, और आपको पता है स्प्रिंग जो फोर्स होता है अगेंस्ट द एक्सटर्नल फोर्स जो लगेगा, स्प्रिंग फोर्स बच्चों, स्प्रिंग फोर्स हमेशा हमके पता है माइनस के एक्स होता है। So this is the spring force acting. तो समटाइम इसको आप कन्वर्ट भी कर लेना, एक्स को हटा दो, एक्स को हटा के आप एफ बाई के लिख सकते हैं, तो एनर्जी फोर्स के टर्म्स में आ जाएगी हाफ के इंटू, यहाँ लिखोगे एफ का स्क्वायर, नीचे आएगा के का स्क्वायर, एक के कैंसिल, तो ये आ जाएगी एफ स्क्वायर बाय टू के, ऐसे भी लिख सकते हो, Very amazing formula this is also. तो देखो कंसेप्ट मैंने सारे बता दिए, किसी भी क्वेश्चन आएगा डिपेंड करेगा डेटा क्या गिवन है उसके अकॉर्डिंग पहचान कर लेना, उतने समझदार तो हो बॉस, ठीक है। पहला और दूसरा और तीसरा नहीं, first second and fifth question करूंगा, third and fourth that is for you, similar type है क्वेश्चन है, जैसे मैं यहाँ रिपीट कर रहा हूँ वैसे तुमने कर लेना और कर लेना है बॉस, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन है टू स्प्रिंग कांस्टेंट, दो स्प्रिंग कांस्टेंट बच्चों दे रखे हैं, K one that is 1500 newton per metre and next is K two that is 3000 newton per metre. ये स्प्रिंग कांस्टेंट है क्योंकि आप सबको पता है के यहाँ पे स्प्रिंग कांस्टेंट होता है। Okay, so, uh, they are stretched with the same force, उनको स्ट्रेच किया जा रहा है with the help of same force, यानी दोनों स्प्रिंग पे फोर्स लग रहा है सेम, फोर्स कॉमन हो गया दोनों के लिए, ठीक है सर, बढ़िया है। They will have potential energy in the ratio, बताओ उनकी पोटेंशियल एनर्जी का रेशियो क्या होगा। बच्चों एक बात ध्यान से देखो, मतलब लेट्स से इसकी पोटेंशियल एनर्जी होगी you one और उसकी होगी U two, and we have to calculate U one over U two. तो आपको पता है पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला तो ये है, लेकिन इस क्वेश्चन में फोर्स तो दे ही नहीं रखा, तो फोर्स तो इसमें दे रखा था, इसलिए ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। This is important, you have to remember कि कैसे यूज करनी है टेक्निक। तो चूंकि फोर्स सेम हो गया, टू पहले से ही कॉन्स्टेंट है, तो उसके रिलेशन के अकॉर्डिंग यहां पे जो पोटेंशियल एनर्जी आ रही है फोर्स के टर्म्स के अकॉर्डिंग वो वो आपके के यानी स्प्रिंग कांस्टेंट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो मैं यहां लिख सकता हूं के टू बाई के वन, क्योंकि इनवर्सली है तो के टू ऊपर जाएगा। बस सिंपल हो गया। देखो कंसेप्ट अगर पता है तो सिंपल हो गया, नहीं पता तो भाई डिफिकल्ट है, सिंपल दिखने वाला क्वेश्चन भी। तो के टू की वैल्यू है बच्चों 3000 and this is 1500 and cancel कर दो, this is two ratio one. Amazing, yes, याद रखना, भूलना नहीं, सपनों में आना चाहिए बॉस, ठीक है, यस, समझ गए ना, करेक्ट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं उसमें क्या टेक्निक यूज हो रही है। फिर क्वेश्चन नंबर उसका लास्ट फिफ्थ क्वेश्चन पे डिस्कस कर लेता हूं, तो आपको और बेसिक से आइडिया लग जाएगा, तो मजा आ जाएगा बॉस, है कि नहीं। चलो बच्चों ये है question number 2, a spring of force constant 800 newton per metre, यानी स्प्रिंग कांस्टेंट दे दिया आपको 800 newton per metre. Okay, has an extension, उसका इनिशियल डिस्प्लेसमेंट दे रखा है 5 सेंटीमीटर। इनिशियल एक्सटेंशन मतलब डिस्प्लेसमेंट उसको खींच के आपने एक्सटेंड कर दिया, that is 5 centimetre. The work done in extending it from 5 to 15 centimetre is, ओहो आपसे बच्चों वर्क डन पूछा है कब, जब उसको एक्स वन से एक्स टू तक लेके जा रहे हो, यानी एक्स वन आपका 5 सेंटीमीटर है और यहां तक लेके जा रहे हो दैट इज 15 सेंटीमीटर तक, समझ गए। तो जब भी बोले कि 5 टू 15 कर रहे हो, यानी एक्स्ट्रा 10 इंक्रीज कर दिया आपने, यानी इनिशियल डिस्प्लेसमेंट उसका 5 सेंटीमीटर है तो फाइनल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, आप खुद ही सोचो, फाइनल होगा 15, 15 सेंटीमीटर, क्योंकि वो डायरेक्ट दे दिया है कि भाई इतने से इतना फाइनल, राइट। हाँ, तो यहां पे आपने जब वर्क डन निकालना है तो डायरेक्ट फॉर्मूला आपको दिख रहा है हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर, एक्स इनिशियल का स्क्वायर यूज होगा क्योंकि दो एक्स दे रखे हैं, तो यही यूज होगा हमेशा। तब भाई यहाँ पे हम लिख देंगे हाफ इंटू एट हंड्रेड और फाइनल आपका फिफ्टीन इंटू उसको, अ, यू नो सेंटीमीटर में मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे स्क्वायर, और माइनस बच्चे हो जाएगा five into ten square minus two का स्क्वायर। इससे आगे का कैलकुलेशन आप बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं, कोई पंगे वाली बात नहीं है। मैं मान के चल रहा हूँ आप क्वेश्चन उड़ा डालेंगे, फोड़ डालेंगे, सॉल्व कर डालेंगे, no problem at all. Done done done. चलो कर लेना इसको, मैंने आपको बता दिया। अब इसी कैटेगरी में एक क्वेश्चन मैं और डिस्कस करूंगा, बस थोड़ा सा डिफरेंस आएगा क्वेश्चन के अटेम्प्टेशन में, लैंग्वेज में, उसको भी समझ लेते हैं जिससे एरर ना हो, गलती ना हो और क्वेश्चन हो जाए, ठीक है। ओके बच्चों, this is the last question of this formula, right. So उसने बोला स्प्रिंग ऑफ स्प्रिंग कांस्टेंट, इसमें भी स्प्रिंग कांस्टेंट गिवन है and that is 5 into 10 to power 3 Newton per meter. This is the unit of the spring constant, right? Force per unit length होता है ना basically. So is stretched initially by 5 centimeter. Initially उसको स्ट्रेच कर रखा है और उसका इनिशियल डिस्प्लेसमेंट भी सिमिलर प्रीवियस क्वेश्चन की तरह 5 सेंटीमीटर ही दे रखा है। That is the 5 centimeter initially from the unstretched position. Unstretched position ध्यान रखना, जब वो बिल्कुल अपनी नेचुरल स्टेट पे था स्प्रिंग, ठीक है। Okay, the work done required to stretch it further by, मतलब अगर कोई स्प्रिंग है बच्चों आपके पास और वो यहाँ पे अपनी अनस्ट्रेच पोजीशन पे है, एक्स जीरो है और यहाँ से थोड़ा आगे खींच दिया आपने और कितना खींच दिया 5 सेंटीमीटर। अब यहाँ से फर्दर बोल रहा है कि यहाँ से आगे और खींचो उसको, कितना, दैट इज 5 सेंटीमीटर। तो यहाँ से जब एक्स जीरो था, ये पहली पोजीशन है उसकी, ये फाइनल पोजीशन है, यहाँ से यहाँ तक मानेंगे एक्स वन, तो यहाँ से यहाँ तक मानेंगे एक्स टू। तो जब बोले फर्दर उसको एक्सटेंड किया जा रहा है तो जो इनिशियल है उसमें जो एक्सटेंड अमाउंट है उसको ऐड करके फाइनल निकालना है, जबकि इससे पहले वाले क्वेश्चन में फाइनल अमाउंट ऑलरेडी दे रखा था, बस ये ध्यान रखना है, ठीक है ना। ओके, तो उसने बोला it is also stretched further by 5 centimetre. तो बच्चों सारी वैल्यूज आपको पता है, इनिशियल एंड फाइनल, तो वर्क डन आप निकाल लेंगे again using the same formula, x final का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। तो this is half into five into ten to power three और एक्स फाइनल आ गया आपका 10, five plus five that is 10 centimetre. तो सेंटीमीटर में है तो टेन को माइनस टू करो पहले, उसका स्क्वायर करो, minus five into ten को माइनस टू करेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे, सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। सिंपल है, अब तो कैलकुलेशन करनी है, जस्ट समझना है लैंग्वेज, ठीक है। चलो बच्चों ये क्वेश्चन आप कर लेंगे, इसका लगभग आंसर आएगा 18.75 न्यूटन मीटर के आसपास, वो आप चेक कर लेंगे, नो प्रॉब्लम, राइट। अभी हम चलने वाले हैं, आगे आगे बढ़ने वाले हैं, धीर तुम बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, रुकने का नहीं बॉस, ठीक है, प्रैक्टिस करते रहने का बॉस, छोड़ नहीं सकते आप। एक, एक और फॉर्मूला जल्दी से मैं यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ फटाफट, फिर आगे बढ़ेंगे धीरे धीरे। तो एक अमेजिंग है, इस पर भी क्वेश्चन देखा गया है कि काफ़ी बार क्वेश्चन आए हैं, बट डोंट वरी, मस्त तरीके से कर सकते हो, राइट। चलो बच्चों, जो next formula very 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 important, बहुत सारे क्वेश्चन मिलते जुलते इससे रिलेटेड पूछे जाते रहते हैं, तो कोई टेंशन नहीं है, बहुत ज़्यादा यूज भी होता है, यूजेबल फॉर्मूला है। Actually the relation between the kinetic energy and the linear momentum. तो बच्चों काइनेटिक एनर्जी और लीनियर मोमेंटम में रिलेशन होता है P square by two M, right, ये आप सबने पढ़ा होगा। और अगर आप ध्यान से देखो दो डिफरेंट कंडीशन में इनका रेशियो मेंटेन करोगे तो यहाँ हम लिख सकते हैं K one K two equal to P one over P two, क्योंकि पी स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो एम टू ऊपर जाएगा, एम वन नीचे आएगा। तो कंडीशनली जो भी क्वेश्चन आएगा वी कैन अटेम्प्ट। तो क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 3 मैं डिस्कस करूंगा, 1 और 4 आप करेंगे क्योंकि सिमिलर टाइप के हैं, मजा आएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं बच्चों। Two bodies of mass two M and M, दो बॉडीज है, लेट्स ये बॉडी है और एक बॉडी है, इसका जो मास है वो that is M one and इसका मास है दैट इज एम टू, और इनिशियल बॉडी का मास दे रखा है टू एम और इसका मास दे रखा है आई थिंक एम, ठीक है। Yes, have their kinetic energy in ratio eight ratio one. इन दोनों की kinetic energy, let's see K one and K two, इन दोनों की काइनेटिक एनर्जी का रेशियो दे रखा है that is eight by one, यानी एट रेशियो वन। अमेजिंग है man. Then the ratio of their momenta, तो इनके मोमेंटम का रेशियो बता दो। ओहो अच्छा, P one over P two निकालना है, तो दिख रहा है आपको सारी इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग यही फॉर्मूला यूज होगा, पक्का क्लियर। तो ये वैल्यू आपको देखो गिवन है कितनी, eight by one. P one over P two निकालना है सर, तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग स्क्वायर भी है। फिर हमें दे रखा है एम वन टू एम और एम टू दे रखा है एम, तो एम टू ऊपर लिखना है that is M and that is two M. ये हो गया देखो बच्चों कैंसिल, डन। ये टू नीचे है, क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ सिक्सटीन हो जाएगा and that is P one over P two का होल स्क्वायर। तो गाइज यहाँ से आप लिख सकते हैं P one over P two, इस पे रूट आएगा तो यहाँ पे फोर ही बचेगा obviously, four ratio one, obviously that is four ratio one, you can see very clearly. इस तरीके से आप फॉर्मूले का यूज करेंगे, यूटिलाइज करेंगे, सॉल्व करेंगे, मचा डालेंगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन इसका मैं और करने वाला हूँ, दैट इज ऑल्सो अमेजिंग, वो भी आपको बताना चाहिए उस टाइप की कैटेगरी क्वेश्चन बहुत आते हैं। इसके जो परसेंटेज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं जिसमें हैवी परसेंटेज गिवन होती है, that is more than ten percent and something, right. तो वो टेक्निक, वो शॉर्ट ट्रिक सब कुछ मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर डाल रखी है, इस बुक के अंदर तो शॉर्ट ट्रिक में अमेजिंग है, तो उसको मैं यहाँ डिस्कस नहीं करूंगा, तो उसका डिफरेंट क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। चलो तो इसके धुरंधर खिलाड़ियों, बात ऐसी है कि तुम फाइट कर रहे हो अपने एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए, जिसके फाइट करनी पड़ेगी। हर इंसान हर फील्ड में फाइट करता है, क्रिकेटर फील्ड में करते हैं, फौजी भाई भी फील्ड में करते हैं, हम भी फील्ड में करते हैं, आप भी फील्ड में करते हो, तो हमें सबको अपने लिए फाइट तो करनी पड़ेगी, जीत तभी मिलनी है, विदाउट फाइट जीत तो नहीं मिलनी है बॉस, ठीक है। क्योंकि हो सकता है सामने वाला आपसे स्ट्रॉन्ग है, वो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन, तो उसको फोड़ना है तो practice, practice and practice, correction, correction and correction, analysis and all, concept को बिल्डिंग करते जाओ, कॉन्फिडेंस बना के रखो, अपने, अपने ऊपर ट्रस्ट रखो, विश्वास रखना जरूरी है, ठीक है। तो चलो बहुत ज्ञान बांट दिया सर, अब मतलब कर लेते हैं <laughs> कि नहीं। So if the kinetic energy of a body increases by zero point one percent, वो बोल रहा है अगर किसी बॉडी की काइनेटिक एनर्जी को हम इंक्रीज कर दे तो percentage increase in kinetic energy दे रखी है जीरो पॉइंट वन परसेंट, राइट। और ये बहुत कम परसेंटेज है, लेस देन फाइव परसेंट जैसे ही आता है बच्चों, एरर वाला मेथड यूज करेंगे हम यहाँ पे, दिस इज एरर मेथड हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है, जब भी बहुत कम परसेंटेज गिवन हो, ठीक है। अब पूछ क्या रहा है, the percentage increase in its momentum, तो बताओ उसके मोमेंटम में कितने परसेंटेज इंक्रीज कर जाएगी, क्योंकि मिनिमम परसेंटेज से इंक्रीज करी है काइनेटिक एनर्जी, तो हम फॉर्मूला यूज करेंगे K equal to P square by two M वाला, ये कांस्टेंट मान लेंगे क्योंकि चेंज केवल के में किया है, पी में पूछा है, मास कांस्टेंट मान के चलो, तो इसकी एरर खत्म, इसकी परसेंटेज एरर खत्म। तो यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ना, अगर इसको देख लो इस तरीके से आप समझने की कोशिश करो, हम क्या लिखने वाले हैं और हमें आंसर क्या चाहिए बच्चों, राइट। तो बच्चों यहाँ पे लिख सकते हैं हम कि हमें this is P square directly proportional to K आप लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम एट ऑल, और पी को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल अंडर रूट के भी आप लिख सकते हो। इस तरीके से भी क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते हैं। या डायरेक्ट कर लो कि भाई यहीं से लिख लो कि K is directly proportional to P square है, ऐसे करो या फिर ऐसे करो। तो जब परसेंटेज फॉर्म में बच्चों इसको लिखोगे delta P over P into hundred percent, याद होगा आपको, तो के की पावर यहाँ पे एक तरीके से वन बाई टू है, तो वन बाई टू पहले मल्टीप्लाई हो जाती है जब एरर मेथड यूज करते हैं, और के को लिखेंगे delta K by K into hundred percent, ऐसे लिखोगे ना तो बच्चों यहाँ आएगा वन बाई टू और इसकी परसेंटेज एरर ऑलरेडी दे रखी है zero point one, that is zero point one percent यानी zero point zero five percent, क्योंकि जीरो पॉइंट वन को टू से आप डिवाइड करने वाले हैं। ठीक है जी, ओके जी, यही आंसर आएगा। अब चाहे यहाँ से कर लो बात एक ही, अगर इससे करते डायरेक्ट ये रूट वूट ना लगाते आप, के को लिख लेते direct delta K by K into hundred percent, और यहाँ पे पी का स्क्वायर है तो टू आ जाना था, delta P upon P into hundred percent, तो ये करने की जरूरत ही नहीं पड़नी थी। तो ये वैल्यू ऑलरेडी बच्चों दे रखी है जीरो पॉइंट वन परसेंट, इधर आ गया टू, और ये आपको निकालनी है यानी परसेंटेज ऑफ पी, तो टू से फिर भी डिवाइड हो गया, परसेंटेज ऑफ पी zero point zero five आना ही है। मतलब ऐसे मैंने बता दिया कि भाई जब बहुत कम परसेंटेज गिवन हो तो फॉर्मूला एरर मेथड ही यूज करना है आपने। समझ गए? यस सर समझ गए। तो बच्चों दो क्वेश्चन मैंने आपको अटेम्प्ट करा दिए, बाकी क्वेश्चंस दो बचे हैं वो आप खुद करेंगे। नेक्स्ट फॉर्मूले पे जाएंगे मोमेंटम कंजर्वेशन, राइट, उसके डिपेंडेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यानी तीन इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हमारे पास और बचते हैं जिनका यूज करके क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लेने हैं और फटाफट सॉल्व करने हैं। ठीक है जी, और अब आपने प्रैक्टिस जारी रखनी है, प्रैक्टिस में कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए बॉस, ठीक है। अब इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप क्वेश्चन कैसे सॉल्व कर रहे हैं, उनको प्रैक्टिस में कैसे लेके आ रहे हैं, और दमदार तरीके से ये सारे क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं फास्टेस्ट एवर वे में। ठीक है, कूल सर। तो कैसे क्वेश्चन आएंगे, कैसे हमने सॉल्व करने हैं, वो सब सीख रहे हैं हम, है ना। क्वेश्चन सॉल्विंग स्ट्रॉन्ग कैसे बनते हैं वो सब सीख रहे हैं हम बच्चों, ठीक है ना। ओके, तो देखो अब नेक्स्ट फॉर्मूला है मोमेंटम कंजर्वेशन का, तो उसका एप्लीकेशन पे, अ, दो तीन क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूँ क्योंकि टोटल फाइव क्वेश्चन है, रिमेनिंग फिर आप कर सकते हैं। मोमेंटम कंजर्वेशन पे कैसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, elastic collision, inelastic collision, perfectly inelastic collision, हर कोलिजन में बच्चों मोमेंटम कंजर्वेशन यूज होता है हर कोलिजन में। तो कमाल की बात है, इसको एप्लीकेशन आपको करना बस आना चाहिए, ठीक है। तो भाई मोमेंटम कंजर्वेशन का देखो मतलब होता है इनिशियल कोलिजन जो भी होगा सिस्टम का और फाइनल वो दोनों सेम होने वाले हैं। इनिशियल सपोज करो दो बॉडीज हैं, बॉडी वन बॉडी टू, कुछ भी ले लो बॉडीज, ठीक है। इसका मास एम वन, इसका मास एम टू, इसकी इनिशियल स्पीड you one, इसकी you to, और आफ्टर द कोलिजन मतलब उनके टकराने के बाद जो नया फेज बनेगा, मास तो सेम ही रहने वाला है obviously, that is M one and that is M two, लेकिन उनकी speed after the collision change होगी जो हम वी वन वी टू से बात करेंगे। तो पहले उसका इनिशियल मोमेंटम निकाल लेते हैं दोनों का, दिस प्लस दिस, यानी M one U one plus M two U two. फिर फाइनल मोमेंटम लिख लेंगे M one V one plus M two V two, and this is something how you can write the formula. अब डिपेंड करेगा, अ, जो पार्टिकल्स है वो इनिशियली एक दूसरे के अपोजिट जा रहे हैं, इन द सेम डायरेक्शन जा रहे हैं, आफ्टर द कोलिजन उन पे क्या पूछा गया है, ये डिपेंड करेगा क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे बात करूंगा, two solid rubber balls A and B having mass. दो रबर बॉल है, पहले क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ, एक ये मान लो आप, एक ये मान लो, ठीक है। इसका मास दे रखा है 200 ग्राम एंड इस वाले का मास दे रखा है 400 ग्राम। क्लियर है boss? Yes sir. Respectively they are moving in opposite direction, मतलब अगर ये इधर को जा रही है तो ये इधर को जा रही है, बॉल ए है ये बी है, अपोजिटली, अपोजिटिवली जा रही है, मतलब इसकी जो वेलोसिटी होगी और इसकी बी की जो वेलोसिटी होगी ए के अपोजिट है। लेट्स सी इसकी है you one और इसकी हो जाएगी you to, ठीक है। तो बोल रहा है कि जो बॉल ए है ये वाली, इसकी वेलोसिटी ऑलरेडी दे रखी है, that is 0.3 metre per second, and after the collision two ball comes to rest. वो बोल रहा है कि दोनों की दोनों टक्कर लगने के बाद रेस्ट पे आ जाती है, और रेस्ट के, अ, टक्कर के बाद यानी आफ्टर द कोलिजन दोनों की स्पीड बच्चों हमने वी वन वी टू मानी है, मतलब V one equal to V two और दैट इज बोथ जीरो, क्योंकि रेस्ट पे आ रहा है ऐसे बोल रहे हैं वो, ठीक है। Then what is the velocity of B, initial velocity ball B की क्या थी, ये वाली, क्योंकि ये तो दे रखी है। तो बच्चों देखो डायरेक्ट इस फॉर्मूले से हो जाएगा, कुछ भी ना पता चले ये यूज करो, ठीक है। तो यहाँ पुट करो एम वन पहले का मास है 200, उसकी स्पीड है 0.3 प्लस दूसरे वाले का मास प्लस, आप यहाँ ध्यान देने वाली बात है बच्चों, ठीक है। जब मैं यहाँ मास पुट करूंगा बॉडी का, दैट इज 400 इंटू उसकी वेलोसिटी निकालनी है मेरे को, दैट इज यू, ठीक है। चूंकि एक दू-, इसके अपोजिट आ रही है तो माइनस यू टू लिख सकते हो आप, इसको अपोजिट आ रही है तो माइनस लिख सकते हो, ठीक है। इज इक्वल टू यहाँ पे ये दोनों जीरो हो जाएंगे क्योंकि दोनों की वेलोसिटी जीरो है, रेस्ट पे है पूरा जीरो। तो यहाँ पे देख सकते हो आप 200 इंटू 0.3, इसको परे लेके जाओ, that is U two into four hundred, पूरी जीरो कैंसिल होगी बच्चों, यहाँ 2 बचेगा, यानी यू टू आ गया आपका zero point three by two. तो यहाँ से आप सॉल्व कर लेंगे, नो प्रॉब्लम गाइस। तो बच्चों ये आपका आंसर आ जाएगा और इस तरीके से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। बस एक चीज़ याद रखना, you to की जो वैल्यू आ रही है वो पॉजिटिव मैंने इसलिए लिखी है क्योंकि यहाँ पे you to का साइन मैंने नेगेटिव मान लिया क्योंकि उसके अपोजिट आ रही थी। अगर कोई बच्चा नेगेटिव ना लेता, वो भूल जाए कैलकुलेशन करने में, तो इसकी वैल्यू नेगेटिव आएगी, फिर वो यहाँ प्लस मान के करेगा, उस साइड में जाके वैल्यू नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब अपोजिट टू फर्स्ट बॉडी कर लोगे तो इसको तो आप सॉल्व कर ही लोगे 0.15, राइट, इतना मीटर पर सेकेंड। आई थिंक इतना ही आएगा, चेक कर लेंगे आप। ओके गाइस, ओके सर, कर लेंगे हम, नो प्रॉब्लम एट ऑल। अब हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। अ, अब मैं क्वेश्चन नंबर 2 तो आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप कर लेंगे, no problem at all. And question number 3 मैं कर देता हूँ आपके लिए। ओके चलो भाई लोग, तो पढ़ लेते हैं जल्दी से फटाफट मस्त तरीके से। ओके देखो मैं तब से बक बक किए जा रहा हूँ, आपको पढ़ा रहा हूँ, आपसे बात भी नहीं कर रहा हूँ, मैं समझ के चल रहा हूँ, आप शिद्दत के साथ फुल अटेंशन के साथ क्वेश्चन समझ रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, अप्लाई करेंगे जाके और उसको पढ़ेंगे और अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेके आएंगे, फिर हल्ला मचा सकते हैं, ठीक है। तब तक मस्त तरीके से मेहनत करते रहने का बस, ठीक है, be confident. Two masses of 0.25 KG each move towards each other. जब भी वो बोले towards each other, let's see एक मास ये रहा, एक मास ये रहा, लेट्स सी 1 2, और दोनों एक दूसरे की तरफ, यानी एक दूसरे के अपोजिट मूव कर रहे हैं एक तरीके से, और दोनों का जो मास है सेम है, यानी M one equal to M two and that is zero point two five K G, correct man. So with speed 3 metre per second and 1 metre per second, इसकी जो स्पीड दे रखी है पहले वाले की दैट इज 3 और दूसरे वाले की दैट इज 1 मीटर पर सेकंड, ठीक है जी, ठीक है। सो बच्चों बोल रहे हैं कि after, uh, the collision they stick together, तो टक्कर लगने के बाद आफ्टर द कोलिजन अगर वो स्टिक कर जाते हैं, this is perfectly inelastic collision case है, जब वो स्टिक कर जाए यानी टक्कर लगने के बाद दोनों एक ही हो जाएँगे। तो जब दोनों एक ही होंगे इनकी कंबाइंड वेलोसिटी हम v मानेंगे, इधर जाएगा इधर जाएगा, दैट डिपेंड्स, है ना, कंबाइंड वेलोसिटी कॉमन वेलोसिटी के साथ मूव करेंगे, वही पूछा है द फाइनल वेलोसिटी। तो बच्चों हम लिखेंगे M one U one plus M two U two, ये तो हो गया इनिशियल मोमेंटम। फाइनली वो दोनों एक ही हो जाते हैं तो एक ही मतलब कॉमन वेलोसिटी हो जाएगी उनकी, तो M one plus M two करके वेलोसिटी कॉमन ले लो बाहर, वी निकालना है अपने, पुट कर दो। एम वन कितना है sir, that is zero point two five, velocity कितनी है 3, प्लस एम टू कितना है सर, इसका भी सेम ही है, लेकिन वेलोसिटी कितनी है सर, चूंकि इसके अपोजिट आ रहा है माइनस वन लेंगे, जो 1 है ये इसके अपोजिट है माइनस, नेगेटिव डायरेक्शन में, राइट। और ये 0.25 बच्चों प्लस 0.25 और इंटू वी, ये तो आप सॉल्व कर ही लेंगे, दैट इज 75, 0.75 and that is minus 0.25, ये 0.5 बच गया यहाँ पे जब इसको ऐड करोगे ऑब्वियसली, और 0.75 में से टू पॉइंट फाइव, अ, पॉइंट टू फाइव हटा दोगे तो 0.5 ही बचेगा, तो दिस इज इंटू वी, तो बच्चों आंसर आ गया 1 मीटर पर सेकेंड। तो after all you can say इनकी कंबाइंड जो वेलोसिटी होगी आफ्टर द कोलिजन वो 1 मीटर पर सेकंड होगी दोनों की कॉमन वेलोसिटी, क्योंकि वो स्टिक कर गए हैं एक दूसरे के साथ। बाकी कैलकुलेशन पे आप ध्यान देंगे। लास्ट क्वेश्चन अमेजिंग और बेहतरीन क्वेश्चन है, उसकी मैं डिस्कशन करूंगा। फिर लास्ट दो फॉर्मूले हैं जिनकी हम बात करने वाले हैं बहुत बढ़िया तरीके से, complete formula of this chapter revise हो जाएंगे। रिमेनिंग क्वेश्चन आप इस बुक के एनसीईआरटी से सॉल्व करेंगे जो कंप्लीट सॉल्व है, फुली सॉल्व है, अमेजिंग तरीके से इजी वे में। और इसमें जो शॉर्ट ट्रिक बेस्ड क्वेश्चंस दे रखे हैं अमेजिंग टाइप के, PYQ इंक्लूड करके, वो सारे क्वेश्चन आप इससे सॉल्व कर सकते हैं, है कि नहीं। तो चले आगे बढ़े बॉस। ओके इसको जल्दी से क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं इसका सॉल्यूशन। अमेजिंग क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, गलती होने के चांस बन जाते हैं अगर इसको आपको कंसेप्ट वाइज और अच्छे से आपको एप्लीकेशन करना नहीं आया, राइट। तो देखो इसमें बोला है particle of mass M with initial velocity U I cap, मतलब एक पार्टिकल है, पहले बना लेते हैं जैसे बोला है, ठीक है। तो बेसिकली ये पार्टिकल है लेट्स सी, और इसका मास एम है और ये एक्स डायरेक्शन में जा रहा है विद वेलोसिटी, क्योंकि आई कैप इसके वेलोसिटी दे रखी है, इनिशियल वेलोसिटी इसकी वेक्टर में दे रखी है यू आई कैप, इधर को जा रहा होगा, right. So collide perfectly elastically, यानी परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन हो गया with a mass three M at rest. एक मास इसी के रास्ते में कहीं पे रखा होगा and that is of three M, और ये रेस्ट पे है, मतलब इसकी इनिशियल स्पीड जो होगी वो जीरो होगी। जो पहला मास है उसको यू वन मानेंगे, इसको यू टू मानेंगे, ये रेस्ट पे ये मूव नहीं कर रहा है और इलास्टिकली यहाँ पे कोलिजन हो रहा है बच्चों, ठीक है। It move with velocity of V J after collision, और ये वाला पहला पार्टिकल इससे टकराने के बाद की वेलोसिटी, चूंकि हम इनिशियल वेलोसिटी को यू वन कहते हैं पहले वाले की, दूसरे वाले पार्टिकल की वेलोसिटी को, ये सेकंड पार्टिकल है, ये फर्स्ट पार्टिकल है, इसको यू टू कहते हैं। तो फर्स्ट पार्टिकल की after the collision velocity V one लिखेंगे और इसकी वी टू लिखेंगे। लेट्स ये वी वन है, ठीक है गाइस, और वी वन आपको दे रखी है, आई थिंक उसने बोला कि ये टकराने के बाद जे डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब पहले एक्स एक्सिस पे मूव कर रहा था, टकराने के बाद वाई एक्सिस पे मूव करने, करने लगा in the positive direction, now you can see, ठीक है। सो देन व्हाट इज वी, तो यही वाला वी पूछा गया कि ये वी क्या है यहाँ पे, ये हमसे पूछा गया है। मतलब जो after the collision second body है उसकी फाइनल वेलोसिटी v2 नहीं दे रखी है, ये नॉट गिवन, नॉट गिवन, ये क्वेश्चन में नहीं दे रखी है, समझ गए ना आप। तो this is the information, this is the data given in the question very clearly. अब आपने से v पूछा है कि भाई ये जो after the collision first particle की जो वेलोसिटी है ना ये vj है, तो ये बताओ v की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पे, और सेकंड की आफ्टर द कोलिजन बिल्कुल भी नहीं दी है, तो हो गया ना एक तरीके से टफ सिचुएशन बन के यहाँ पे तैयार हो गया। आपको समझना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा। तो बच्चों सबसे पहले कुछ भी समझ में ना आए, मैंने आपको बताया था कोई भी कोलिजन हो, elastic, inelastic, perfectly inelastic, whatever, कोई भी कोलिजन आपने यूज करना है हमेशा कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम पहले यूज कर लो बिना सोचे समझे। उसके बाद चूंकि परफेक्टली इन सॉरी चूंकि परफेक्टली इलास्टिक है तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन भी यूज किया जा सकता है, इंपॉर्टेंट। यानी आपने ये भी समझना है कि ये परफेक्टली इलास्टिक है और इसमें दोनों कंजर्वेशन यूज होते हैं। देखो पहले वाला तो हर केस में होता है, यानी मोमेंटम कंजर्वेशन यानी मोमेंटम कांस्टेंट हो, और काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन यानी काइनेटिक एनर्जी टोटल कांस्टेंट हो, इनिशियल और फाइनल करके, इसमें दोनों यूज होंगे। बाकी में ये हमेशा यूज होगा, बाकी में एनर्जी लॉस होता रहता है तो वहां पे हम यूज नहीं करते मोमेंट काइनेटिक एनर्जी, राइट। अब बच्चों यहाँ पे सबसे पहला मोमेंटम लिखूंगा मैं, initial is equal to final, और हम वेक्टर में ही लिख लेंगे तो बेस्ट रहेगा हमारे लिए क्योंकि वेक्टर में दे रखा है। इनिशियल मोमेंटम इसका प्लस इसका, तो हम लिखेंगे m और इसकी वेलोसिटी है u i cap plus second वाला है थ्री एम और उसकी इनिशियल वेलोसिटी है जीरो, वेरी क्लियर। फाइनली अगर देखा जाए ये वाला वाई डायरेक्शन में जा रहा है तो हम लिखेंगे इसका मास m इंटू वी जे और प्लस इसका हमें नहीं पता है, नॉट गिवन, तो हम लिख लेंगे उसकी वेलोसिटी को कुछ ऐसे ही वेक्टर में, ठीक है, ऐसे लिख, लिख सकते हो, हमें नहीं पता भाई किस डायरेक्शन में जा रही है तो हमने लिख लिया भाई कि उसकी वेलोसिटी कुछ होगी। अच्छा उसका मास भी तो लिखना पड़ेगा, three M into V two, ऐसे वेक्टर में लिख लेता हूं मैं, चलेगा? यस सर। तो बच्चों ये तो हो गया जीरो। अब इस वैल्यू को इधर लेके आओ तो ये बनेगा देखो M U I cap minus M V J cap and यहाँ बन गया थ्री एम वी टू, बन गया कि नहीं? और यहाँ से एम एम कैंसिल हो गया, और यहाँ से अगर आप we to को कैलकुलेट करोगे तो we to आ जाएगी you by three, क्योंकि थ्री से डिवाइड कर दो आई कैप और minus V by three that is J cap, ये बन गई वैल्यू आपकी। क्लियर है बॉस? अब इसका मैग्नीट्यूड निकालना होगा तो ऑब्वियसली मैग्नीट्यूड हम निकाल लेंगे, नो प्रॉब्लम एट ऑल। तो ये वेलोसिटी, इसकी अननोन वेलोसिटी आप मोमेंटम कंजर्वेशन से निकाल चुके हो कि वो वाला पार्टिकल ऐसे जा रहा होगा भाई, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन हमारा नहीं सॉल्व हुआ क्योंकि हमें तो v चाहिए, है ना, ये जो वेलोसिटी है वी जे, इसमें v की वैल्यू चाहिए हमें। तो बच्चों अब इसके लिए आगे आपको कैसे इमेजिन करना है, कैसे सोचना है, आपको काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन का कंसेप्ट यूज करना ही पड़ेगा बॉस, अदरवाइज क्वेश्चन नहीं होगा। एक इक्वेशन आपने बनानी, ज्यादा से ज्यादा आप इसका मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं गाइस। तो इसका जब आप मॉड लेंगे तो this is under root of, uh, u by three का square minus v by three का स्क्वायर, ठीक है। और इसका भी मॉड आप लिखेंगे we to under root और इसका भी स्क्वायर लिख सकते हो, मतलब एक तरीके से, सॉरी we to का स्क्वायर, एक तरीके से ये रूट बोथ साइड से आप हटा के वी टू का square is equal to u by three का whole square minus v by three का होल स्क्वायर, ये लिख सकते हो आप। क्लियर है बॉस? अब एनर्जी कंजर्वेशन काइनेटिक आप कैसे यूज करोगे, थोड़ा इस पे आप ध्यान देंगे बच्चों, ठीक है। Very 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 important question, समझना पड़ेगा भाई, ठीक है। चलो सर, तो initial kinetic energy must be equal to final kinetic energy, हमें पता है। इनिशियली केवल इसके पास एनर्जी है क्योंकि इसके पास स्पीड u है, तो हम लिखेंगे half m u square plus इस ये रेस्ट पे इसकी एनर्जी जीरो हो जाएगी। और फाइनली बच्चों अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे, फाइनल एनर्जी दोनों के पास है क्योंकि इसकी वेलोसिटी हमने निकाल ली और इसकी वेलोसिटी पहले से ही पता था, यानी half m v square plus दूसरे वाले की half three m v two square, और इसकी वैल्यू ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं बच्चों, ठीक है। तो यहां बचेगा half m u square is equal to half m v square plus यहां बचेगा थ्री एम बाई टू, और we to square की वैल्यू ये आ चुकी है देखो, यानी you by three का square minus v by three का स्क्वायर ये आ चुकी है। मल्टीप्लाई कर लेना, सारी वैल्यू इधर उधर कर लेना, और यहां से इस इक्वेशन से आप v निकाल लेना। अब इसको आप कर सकते हो, नो प्रॉब्लम एट ऑल। अब आपने कुछ नहीं करना है, इन सबको सॉल्व करना है। जो v वाले टर्म्स हैं उनको अलग कर लेना, जो u वाले उनको अलग कर लेना। मास कॉमन आके कैंसिल हो रहा है, दिख रहा है तुम्हें, you have to find out the value of v, और आई थिंक v की वैल्यू बच्चों यहां से आएगी u by under root two. ये आंसर आना चाहिए, मेरे को सॉल्व करके बता देना फटाक से। तरीका मैंने आपको बता दिया। जब भी परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन हो, कंजर्वेशन भी यूज करना है मोमेंटम, काइनेटिक एनर्जी भी यूज करना है momentum. This is how you can apply the concept. Hope so आप अ, समझ गए होंगे और कैसे क्या अप्लाई करना है वो भी समझ गए होंगे। And most of the important thing is that जब आप खुद से करोगे, प्रैक्टिस करोगे तो दिमाग ओपन अप होगा और कैलकुलेशन कहाँ पे मिस्टेक हो सकती है वो भी पता चलेगा, तो आपने खुद कर लेना। लास्ट के दो जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसमें, अ, और इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन बचे हुए हैं, फॉर्मुलाज, उन पर डिपेंडेंट क्वेश्चन, उनको फिनिश करते हैं। ये पूरा लेक्चर फिनिश हो जाएगा, पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा with all the type of important questions, right. तो बच्चों यहाँ पे जो नेक्स्ट कंसेप्ट है ना वो है हमारा कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन से रिगार्डिंग। तो हमें पता है भाई elastic collision, elastic collision, perfectly elastic collision, तो वो किस रेशियो से डिनोट होते हैं, that is the coefficient of restitution. Okay, तो कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को आप लिखोगे E equal to V two minus V one over U one minus U two. अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे वी वन क्या है यहाँ पे, फर्स्ट बॉडी की आफ्टर कोलिजन वेलोसिटी, वी टू क्या है सेकंड बॉडी की आफ्टर कोलिजन वेलोसिटी, और you one you to हमें पता है U one is the first body initial velocity before collision and U two is the second body initial velocity before collision. लेकिन अगर आप कंबाइंडली देखो यहां पे U one minus U two इस पूरे को बच्चों उसको बोलते हैं relative velocity of Relative velocity, right, V R लिख दो, चलो, relative velocity of U one minus U two, approach की वेलोसिटी कहते हैं इसको, अप्रोच, जब एक गाड़ी दूसरी गाड़ी को अप्रोच कर रही है टक्कर मारने के लिए। और आफ्टर द कोलिजन जो वेलोसिटी का डिफरेंस है V two minus V one, इसको लिखना है इनिशियल माइनस फाइनल, इसको फाइनल माइनस इनिशियल, इसको कहते हैं रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन। ये भी याद रखना है, कभी कभी इसके नाम पे भी डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं तो आपको टर्म्स भी पता होना चाहिए। डन डन डन। तो देखते हैं इसका यूज करके कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं बच्चों। चार क्वेश्चन है, दो मैं सॉल्व करूंगा, दो आप करेंगे, बिल्कुल डिक्टो टाइप के, बट आने के पूरे चांस रहते हैं, ठीक है। चलो, the very first question, a ball moving with a velocity two metre per second, ठीक है, एक बॉल है initially, let's see this is the ball and इसकी इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है that is two metre per second. वो लिखना है जो दे रखा है उसको समझ के कि इनिशियल है ये। Collide head on with another stationary ball, मतलब ये बॉल किसी दूसरी बॉल के साथ टकराती है और उसने बोला जो दूसरी बॉल है सेकंड वाली, this is first this is second, ये रेस्ट पे है, यानी इसकी इनिशियल स्पीड जीरो होगी, ठीक है। और both are identical, both are identical guys, ठीक है। No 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 no, so with another stationary ball of double mass, अगर इसका मास m है तो इसका मास टू एम है, डबल मास है भाई, ठीक है, my mistake, right. If the coefficient of restitution is zero point five, अगर ई की वैल्यू दे रखी है जीरो पॉइंट फाइव, मतलब ये हो गया वन बाई टू, ई की वैल्यू दे दी है, तो समझ जाना क्या कंसेप्ट यूज करने वाला हूं मैं। जब भी ई गिवन होगा तो बच्चों, पर ये जो, अ, कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज होने वाला है, अगर ई की कुछ ना कुछ वैल्यू दे रखी है दैट इज इनइलास्टिक कोलिजन, याद रखना इनइलास्टिक कोलिजन, राइट, क्योंकि परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन में ई की वैल्यू बच्चों वन होती है, राइट। परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में, इनइलास्टिक की बात कर रहा हूं मैं, जीरो होती है, और केवल इनइलास्टिक कोलिजन आई सी, इसमें ई की वैल्यू हमेशा लेस देन वन होती है। जब भी ई की कुछ वैल्यू गिवन होगी इसका मतलब वो इनइलास्टिक कोलिजन है। ये डेटा भी याद रखना चाहिए आपको, ठीक है। चलो, find their velocities after the collision. तो बताओ उनकी वेलोसिटीज क्या है आफ्टर द कोलिजन। जब ये बॉडी इसको टक्कर मारेगी तो टक्कर लगने के बाद दोनों की वेलोसिटी निकालो, मतलब वी वन भी निकालनी है as well as V two भी निकालनी है, both you have to calculate in this question. तो देखो कैसे करेंगे। तो ये जो केस बन गया बच्चों, अगर ध्यान से देख रहे हो क्वेश्चन पढ़ने के बाद एक चीज समझ में आती है कि सर ये जो वाला जो केस है ना, ये परफेक्टली इलास्टिक नहीं है, ये परफेक्टली इनइलास्टिक भी नहीं है, मतलब जिसमें टक्कर के बाद दोनों चिपक जाती हैं, राइट। ये इनइलास्टिक है क्योंकि इसमें ई की वैल्यू से पता चल रहा है, इसकी कुछ डेटा गिवन है, वैल्यू गिवन है विच इज लेस देन वन, तो ये इनइलास्टिक का केस है। तो बच्चों ऐसे क्वेश्चन करने के लिए ना कंसेप्ट भी याद रखना है, फंडा भी याद रखना है। एक तो ये फॉर्मूला हमेशा याद रखना है, ये यूज होगा। दूसरा, ऑलवेज यूज मोमेंटम कंजर्वेशन, मतलब P initial equal to P final, ये वाला और ये वाला, इसके कोई भी क्वेश्चन आप आराम से डील कर सकते हो। Maximum number of question you can solve with this type of category, right. अब क्या करेंगे सर, देखो पहले इसका यूज कर लो, मैं लिखूंगा E equal to V two minus V one, ये निकालने हमें वी वन वी टू दोनों, और यू वन कितना दे रखा है बच्चों, देखो टू, U two कितना है यहाँ पे जीरो सेकंड वाला, और ई की वैल्यू भी कितनी दे रखी है वन बाई टू, तो इसका मतलब ये वाला टू, क्योंकि two minus zero that is ये पूरा कैंसिल हो जाएगा, यानी v two minus v one की वैल्यू वन आ गई। And this is your very first equation. हमें दोनों ही चाहिए we one we to, but एक ही इक्वेशन है, एक और बनाएंगे, वो इससे बना लेंगे ना भाई। मोमेंटम कंजर्वेशन, इनिशियल इसका प्लस सेकंड का, फर्स्ट का रहेगा m and that is two, और सेकंड वाले का जो इनिशियल मोमेंटम होगा प्लस सेकंड तो जीरो पे है, यानी two m into zero is equal to final, ठीक है ना। फाइनल तो हमें पता ही नहीं हो तो हमें निकालना है, तो हम वहां पे लिखेंगे, पहले मैं इसको अच्छे से लिख देता हूं। तो this is m into two plus two m into zero is equal to पहली इंटू उसकी वेलोसिटी, दूसरा इंटू उसकी वेलोसिटी, क्योंकि ये तो हमें अननोन है, ठीक है। तो ये वाला टर्म पूरा देखो बच्चों जीरो हो गया, और यहाँ से एम एम कॉमन आके कैंसिल, तो यहाँ बचेगा टू और यहाँ बचेगा we one plus यहाँ बचेगा two v two, this is two, है ना, वेलोसिटी भी तो है उसके पास, दिस इज टू। तो ये आपकी सेकंड इक्वेशन आ गई गाइस। तो आप देख सकते हो यहां से किसी एक वैल्यू को निकालो और यहां पे पुटअप कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। अगर मैं यहां से ध्यान से देखो we to निकाल लूं तो ये आएगा वन प्लस वी वन, और इस we to की वैल्यू यहां पुट कर दूं तो two is equal to v one plus two into one plus v one, ऐसे पुट कर सकता हूं। तो two is equal to v one plus two plus two v one, right guys. और ये टू से टू कैंसिल हो गया, यानी three v one is equal to zero, यानी बच्चों we one की वैल्यू जीरो आ रही है, यानी first body after the collision zero पे चली जाएगी, यानी रेस्ट पे चली जाएगी। और we one की वेलोसिटी यहां पुट कर दो, देखो we to आ जाएगा वन प्लस जीरो, यानी ये वन मीटर पर सेकंड से मूव करने लगेगी। ये तो कमाल हो गया, मतलब जो फर्स्ट बॉडी है टक्कर लगने के बाद रेस्ट पे आ जाएगी और ये मूव करने लगेगी। This is how you can handle the situation, right. हालांकि आप यहाँ से दो इक्वेशन जब मैंने बना दी थी आप खुद सॉल्व कर सकते थे, बट मैंने चलो थोड़ा सा ईजी है तो करके दिखा दिया। तो इस तरीके से आप डील करेंगे। Question number two, question number three बिल्कुल डिक्टो टाइप है बच्चों, प्रैक्टिस बहुत औसम हो जाएगी, आपको बस एप्लीकेशन करना आना चाहिए। ओके गाइस, तो मस्त तरीके से सीखते रहो यार, अप्लाई करते रहो यार, कॉन्सेप्ट को सीख के उसको अप्लाई करना बहुत जरूरी है। आ, देखो उसके बिना तो नहीं आएगा, प्रैक्टिकली आपको जाना ही पड़ेगा, राइट। आपको देख देख के आप सीख नहीं सकते चीज़ों को जब तक उनको अप्लाई नहीं करोगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपसे हो रहे कि नहीं हो रहे, हो भी रहे तो कितना टाइम लग रहा है, और अगर टाइम लग रहा है तो उसमें कैलकुलेशन मिस्टेक हो रही है कि नहीं हो रही, एंड तभी आप डिसाइड कर सकते हो कितनी एक्यूरेसी, एक्यूरेसी और स्पीड आपके पास है, right, to crack your exam very fast. चाह रहा था कि तीन क्वेश्चन है इसके रिमेनिंग वो आप करो, लेकिन एक और करा देता हूँ, it's okay. Two balls of mass two K G and four K G are moving towards each other. दो बॉल है, दोनों एक दूसरे की तरफ मूव कर रही है। पहली बॉल ये मान लो और सेकंड बॉल ये मान लो, ये इधर को आ रही है, ठीक है ना। ओके, इसका मास है टू के जी एंड इसका मास है आई थिंक फोर के जी, ठीक है। अब विद स्पीड, इसकी स्पीड है सिक्स मीटर पर सेकंड एंड इसकी speed I think four metre per second, right, respectively on a frictionless surface, right. Coefficient of restitution दे दिया है बच्चों, that is zero point five, again same ही दिया है, that is one by two, okay. The relative velocity of separation between the two ball, देखो यहाँ पे पूछा है रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, तो मैंने अभी बताया था आपको रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन का मतलब होता है v two minus v one, ये निकालना है बेसिकली। तो, तो बहुत आसान हो गया, बस ई का फॉर्मूला यूज करो उसी से हो जाएगा। V two minus v one over u one minus u two, ये वैल्यू आपको दे रखी है बच्चों वन बाई टू, और ये v2 two minus we one आपने पूरा कंप्लीट कैलकुलेट करना है बॉस। एंड u1 आपकी दे रखी है सिक्स, जो कि पॉजिटिव डायरेक्शन में है राइट साइड में, और ये इसके अपोजिट लेफ्ट साइड में नेगेटिव है, तो माइनस का फोर आएगा, चलेगा? यस सर। तो यहाँ पे आएगा v2 minus v1, this is ten। तो come on guys, v2 minus v1 आपको दिख रहा है five metre per second. This is the relative velocity of separation, जब वो टक्कर के बाद एक दूसरे से दूर हो रही होंगी, उनका रिलेटिव वेलोसिटी है। कम ऑन गाइस, अब लास्ट का कंसेप्ट, लास्ट का फॉर्मूला, उसमें दो ही क्वेश्चन है, तो एक मैं आपके लिए करने वाला हूं, ठीक है, बाकी एक दूसरा आप कर लेंगे। डायरेक्ट फॉर्मूला है, कभी कभी आ जाते हैं तो आपको बस रिवाइज भी हो जाएगा और क्वेश्चन सॉल्व करने भी आ जाएगा, है कि नहीं? तो भाई लोग बात ऐसी है कि वो बोल रहा है कि height of ball after the nth rebound, जब कोई बॉल इलास्टिकली किसी ग्राउंड सरफेस पे कोलाइड करती है तो वो वाला केस है कि एक बॉल है ग्राउंड पे कोलाइड कर रही है, फिर उस पर कोलाइड करने के बाद ऊपर को आ रही है, फिर रिबाउंड करते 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 कहीं जाके रुक रही है after n number of you know collision with the ground surface. तो इसमें बोल रहा है कि हाइट बतानी है, तो बच्चों एनथ यू नो रिबाउंड्स के बाद उसकी जो हाइट होगी ओरिजिनल हाइट इंटू ई की पावर टू एन, तो कितनी बार वो कोलाइड करी है वो एन है, ठीक है, नंबर ऑफ जो उसके रिबाउंड हो गए एनथ, ठीक है। तो इस पे कैसे क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है, तो भाई देखो सपोज करो वो बोल रहा है भाई बॉल आई और एक बार ग्राउंड पे टकराई और फिर ऊपर चली गई, यहाँ एक ही बार टकराई तो एन की वैल्यू वन लेंगे। फिर जब बॉल दोबारा से जाके दोबारा टकराई यहाँ पे सेकंड टाइम, फिर ऊपर गई तो यहाँ पे सेकंड टाइम, तो एन की वैल्यू टू ले लेंगे, मतलब ऐसे एन यूज करना है, राइट। अच्छा सर ठीक है, तो इसमें question number one, question number two, one आप कर लेंगे, टू मैं करा रहा हूँ, राइट। चलो, a body falling from a height of ten metre, एक बॉडी है, इसी तरीके से मान लो कि एक बॉडी है आपके पास, ये हाइट है इसकी यहाँ से यहाँ तक, इनिशियल हाइट दे रखी है टेन मीटर, ठीक है, फॉल कर रही है। अच्छा सर ठीक है, it if it loses twenty percent energy in the impact, एक बार टकराने के बाद जब ये ऊपर जाती है एक बार, यानी एन की वैल्यू वन लेंगे क्योंकि इसने उस टू सेकेंड थर्ड ऐसे इंपैक्ट बोला ही नहीं है, तो हम एक ही लेंगे, वन इंपैक्ट ओनली, है ना, वन कोलिजन, तो एन की वैल्यू वन ले लेंगे। तो बोल रहा है कि जब ये एक बार टकरा के ऊपर जाती है, इसकी जो एनर्जी है वो लॉस होती है ट्वेंटी परसेंट, राइट, तो बचेगी कितनी, ट्वेंटी परसेंट लॉस हो गई, टोटल होती है हंड्रेड, तो बची एटी परसेंट ओनली, तो एटी परसेंट उसके पास बच्चों रिमेनिंग एनर्जी होगी जो होगी इनिशियल की। तो बेसिकली अगर इसकी इनिशियल हाइट एच नोट है तो अब जो नेक्स्ट हाइट होगी इसकी समथिंग लाइक सी ये एच वन होगी, तो यहाँ पे कितनी एनर्जी होगी इसके पास, एम जी एच वन, और वो कितनी है इनिशियल की, ओनली एट्टी परसेंट है क्योंकि बीस परसेंट लॉस हो चुकी है एम जी एच नॉट की। इतनी बात तो समझ जाओगे, ठीक है। ऐसे लिखना है कि जो ये हाइट अब उसने एक बाउंड करने के बाद ऊपर उसके पास होगी इतनी एनर्जी, वो 80% बची है, तो लॉस हो गई उसको नहीं लेना है, जो बची उसको लेना है, 100 माइनस ट्वेंटी दैट इज 80। तो बस इसको देखो बट यहाँ पे इसको आप कैंसिल कर लेंगे तो एच वन बच्चों आ जाएगा 80%, मतलब एट बाई टेन, और ये एच नॉट।
क्लियर है। और इसको आप ऐसे ही लिख लो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर इसकी वैल्यू मैं यहाँ पुट करूं, क्योंकि हमें तो ई चाहिए यहाँ पे, उसने बोला है द कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन की वैल्यू बताओ, तो हम यहाँ पे एच एन की जगह वन लिख लेंगे तो ये एच वन हो जाएगा और एच नॉट पहले से ही है और ई की पावर यहाँ लिखेंगे टू क्योंकि ये वन है। तो बच्चों एच वन की वैल्यू उठा के पुट कर दो, that is eight by ten, H naught equal to H naught E की पावर टू, ये हो गया कैंसिल। तो यहाँ से जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे E square that is zero point eight और ई इस पे लग जाएगा अंडर रूट टू, इसका स्क्वायर रूट जब आप निकालेंगे ना तो ई की वैल्यू लगभग आएगी जीरो पॉइंट एट नाइन, ये आप ध्यान रखें। मतलब मेरा मेन लॉजिक ये है कि कैसे सॉल्व करना है, कैसे अटेम्प्ट करना है अगर ऐसे क्वेश्चन भी आ गए तो। डन। चलो इस तरीके से क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे, बाकी इसका क्वेश्चन नंबर वन आप खुद कर लेंगे, no problem at all. How many number of collision with the ground या रिबाउंड्स उसके साथ दे रखे हैं, उस पर ध्यान देना है। एक कुछ नहीं बोला तो वन लेना है, और जो भी बोला होगा second third after third height बता दो, आफ्टर थर्ड इंपैक्ट हाइट बता दो, तो थ्री लेना है, समथिंग लाइक दैट। तो बच्चों ये थे कुछ अमेजिंग से questions, uh, from this book and that is really amazing question, really amazing, uh, most expected, uh, formula and repeated formula जो अभी तक जिन पे मल्टीपल टाइम क्वेश्चंस ऑलरेडी आ चुके हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। ओके गाइस, सो, uh, फिनिश हो चुका है हमारा ये चैप्टर और नेक्स्ट चैप्टर की हम बात करेंगे, that is, uh, I think E M I and A C, right? E M I and A C, A C से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है, ये आपको पता है, मेरे को पता है, दुनिया को पता है, सबको पता है, ठीक है। इसलिए बिल्कुल तैयार रहो, उसके बहुत अमेजिंगली क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं दो पार्ट में, उसकी दो वीडियो हम बनाएंगे। आज की ये कहानी मेरी जुबानी समाप्त होती है। अब आपका काम बनता है प्रैक्टिस करना, जाओ जल्दी से प्रैक्टिस करो, सारे क्वेश्चन सारे फॉर्मूले बढ़िया लिस्ट बना दो, जो डाउट आता है विदाउट एनी हेजिटेशन मेरे को बता दो, ठीक है बच्चों। खुश रहो, मेहनत करते रहो, सीखते रहो और उसको अप्लाई करते रहो जब तक आप बेहतरीन तरीके से अपने एग्जाम को फोड़ नहीं देते। Okay, all the very best.